ॐ विश्वं दर्पणदृश्यमाननगरी तुल्यं निजान्तर्गतं पश्यन्नात्मनि मायया बहिर्बोध भूतं यथा निद्रया। यः साक्षात् कुरुते प्रबोधसमये स्वात्मानमेवाद्वयं तस्मै श्रीगुरुमूर्तये नम इदं श्रीदक्षिणामूर्तये। तद्दिव्यमव्ययं धाम सारस्वतमुपास्महे यत्प्रसादात् प्रलीयन्ते मोहान्धस्तमसच्छटः। ॐ नमः परमहंसास्वादित चरणकमलचिन्मकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचन्द्राय। श्रीराम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्रीराम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्रीराम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
द्वारकाधीश भगवान की, आनंद भगवान, आनंद कंद भगवान रामचंद्र की, जगदम्बा महारानी की, देवाधिदेव महादेव की, पीठद्वयाधीश्वर Jagadguru Shankaracharya सदगुरुदेव भगवान की, हर हर महादेव।
जय हो। जय हो। जय हो। जय हो। जय हो। महादेव।
मंचस्थ स्वामी श्री कालिकानंद जी, संतवृंद, देवियों सज्जनों, ब्रह्मा और विष्णु दोनों के दोनों के युद्ध को विराम देने के लिए देवाधिदेव महादेव ने एक अग्नि स्तंभ स्थापित कर दिया। कल की कथा में आपने श्रवण किया। अग्नि स्तंभ को जो पार कर लेगा, इसी बात का विवाद था कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। जब देवताओं में यह विवाद आएगा, त्रिदेवों में यह विवाद आएगा, तो साधारण मनुष्य, साधारण प्रजा की तो बात ही क्या है। लेकिन वास्तव में यहाँ यह बताना था, आप जिस पुराण को पढ़ेंगे, जिस पुराण का अध्ययन करेंगे, उस पुराण का जो अधिष्ठात्री देवता है उसी का वर्णन उसमें आपको प्राप्त होगा और उस देवता के महत्व का प्रतिपादन करने के लिए इन कथाओं का समायोजन है। ये घटनाएं जो हुई हैं, इन घटनाओं को उसमें समायोजित किया गया है ताकि प्रजा को यह संदेश प्राप्त हो कि हमारा जो इष्ट है, देवाधिदेव महादेव यदि हमारे इष्ट हैं तो उनका प्रभाव क्या है। विष्णु भगवान जिनके इष्ट हैं उनको विष्णु पुराण में जब आप देखेंगे तो विष्णु भगवान की भक्ति का ही विशेष वर्णन प्राप्त होगा। श्रीमद् भागवत में जब आप जाएंगे तो परमात्मा श्री कृष्ण के ही वैभव का, ऐश्वर्य का प्रतिपादन उसमें प्राप्त होगा। देवी भागवत में जाएंगे, देवी पुराण में जाएंगे तो माता जी का ही वर्णन उनमें प्राप्त होगा। इसलिए यह नहीं समझना चाहिए कि यहाँ किसी देवी देवता की आपस में कोई निंदा की गई है। ये हमारी जो भारतीय दर्शन है हमारा, उस भारतीय दर्शन का जो अध्यात्म विज्ञान है उसका ये सिद्धांत है। उसके प्रतिपादन में जब तक किसी भी वस्तु को श्रवण करके हम उसके रहस्य को जानना चाहते हैं, यह हमारा उद्देश्य हुआ करता है, तो सिद्धांत के प्रतिपादन को समझाने में और देवी देवताओं के वैभव, उनके ऐश्वर्य, उनकी शक्ति, भगवान श्री राम सब कुछ कर सकते थे, लेकिन वानर सेना को उन्होंने अपने साथ में लिया। जगदम्बा सब कुछ कर सकती थी, महिषासुर मर्दन मर्द महिषासुर का विनाश करने के लिए, शुंभ निशुंभ का विनाश करने के लिए, चंड मुंड का विनाश करने के लिए, उनका उद्धार करने के लिए, लेकिन उन्होंने तमाम देवियों की, यहाँ तक कि चौसठ योगिनियों तक की सहायता प्राप्त करी। भगवान श्री राम ने सूर्योपासना की, आदित्य स्तोत्र का पाठ किया रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए। तो इससे कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, इन बातों को समझना चाहिए। सो दोनों के युद्ध के बीच में अग्निस्तंभ यानी शिवलिंग जब स्थापित हुआ तो महाविद्येश्वर संहिता में लिंग का अर्थ किया है, शब्दार्थ किया है, लीनार्थ गमकम चिन्हम लिंग मित्यभिधीयते।
अर्थात अव्यक्त अवस्थापन्न वस्तु के गमक को बतलाने वाले चिन्ह को लिंग कहते हैं। शिव जी की स्थूल मूर्ति को शिवलिंग कहा जाता है, अर्थात ज्ञापक और जो व्यापक, जो ब्रह्मा विष्णु से भी बड़ा है, यह सिद्ध करने के लिए दोनों का जब विवाद हो रहा है और दोनों विजय प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, दोनों में युद्ध हो रहा है और दोनों एक दूसरे पर विजय प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण का और जाम्बवान का 28 दिन तक युद्ध चला। 28 दिन तक स्यमंतक मणि की खोज करते हुए जब परमात्मा उस गुफा में पहुँचे जहाँ वह मणि थी, तो जाम्बवान विचार करने लगे, ये कौन हो सकते हैं, मुझसे 28 दिन तक युद्ध करना तो बहुत मुश्किल है, परमात्मा ही हो सकते हैं इनके रूप में। प्रार्थना करने लगे, बताइए आप कौन हैं प्रभु? श्री कृष्ण ने बताया, मणि की चोरी मुझे लग गई है, सत्राजित ने कहा है स्यमंतक मणि उसके पास थी, मैंने कहा कि यह मणि राजा के पास होना चाहिए, बीस भर सोना प्रदान करती है, प्रजा की दरिद्रता दूर हो जाएगी। उसने वह मणि दी नहीं और उसका भाई उसे धारण करके जंगल में गया, मारा गया, घोड़ा भी मिला, मृत उसका भाई भी मिला, लेकिन मणि नहीं मिली। जाम्बवान ने कहा, वह मणि हमारे पास है। लाकर के मणि दे दी श्री कृष्ण को। श्री कृष्ण जाने लगे। जाम्बवान ने कहा कि अभी रुकें आप। जाम्बवती नाम की कन्या थी जाम्बवान की। जाम्बवान गुफा के अंदर से कन्या को लेकर के आए। कहा कि प्रभु, आप एक मणि लेने आए थे, हम आपको एक मणि और प्रदान करते हैं, दो मणियों को आप ले जाइए। मेरी बेटी है, आप इसके साथ विवाह कर लीजिए, मना नहीं करना। भगवान ने स्वीकार कर लिया। ये जाम्बवान त्रेता युग के जाम्बवंत थे। एक दिन युद्ध के बाद श्री राम के साथ युद्ध करने की इच्छा इनके मन में हो गई। भगवान ने इनसे कहा, स्वामी और सेवक में युद्ध नहीं होता है, लेकिन तुम्हारी इच्छा हम द्वापर में पूरी करेंगे। वो भगवान श्री राम यहाँ श्री कृष्ण बने, वो जाम्बवंत यहाँ जाम्बवान बने और युद्ध हुआ। रहस्य जानना है।
भगवान की शक्ति बिना उनकी भक्ति के हम नहीं जान पाएँगे, बिना योग के नहीं जान पाएँगे। किसी न किसी योग का हमें आश्रय लेना होगा, चाहे वो ज्ञान योग हो, भक्ति योग हो, सांख्य हो, वैराग्य हो, या योग का ही योग योग हो, कोई ना कोई आश्रय हमें लेना ही पड़ेगा, लेना ही चाहिए। और चाहे कर्म योग हो। योग का अर्थ होता है जोड़ देना। दो वस्तु अलग अलग हो गई है, एक वस्तु अलग अलग हो गई है, जीव और ईश्वर, अंश और अंशी, अग्नि और अग्नि की चिनगारी, सूर्य और सूर्य का प्रकाश, चंद्रमा और चंद्रमा की किरण, जल और जल जल की तरंग नहीं अलग हो सकते हैं। इसी तरह से सृष्टिकर्ता परमात्मा से हम अलग नहीं हो सकते। नाम और रूप की उपाधि है ये। नाम सुना जाता है और रूप देखा जाता है। उपाधियों को जब अलग कर देते हैं, अस्थि भाति प्रिय सिंधु में नाम रूप व्यभिचार, नाम और रूप आ जाता है। व्यभिचरित है ये, आरोपित है ये। लखते ही आत्मस्वरूप निज है तत्काल निहाल। अस्ति भाति प्रियम रूपम नाम चेतसम पंचकम आद्यत्रयम ब्रह्म रूपम नाम रूप ततोद्वयम। अस्ति भाति प्रिय, सच्चिदानंद है ना? सच्चिदानंद है तो सत चित आनंद, ये तीन। और फिर उनका नाम और उनका रूप, और नाम और रूप को अलग कर दीजिए तो सत और चित और आनंद, यही सत्स्वरूप सच्चिदानंद है, यही परमात्मा है। वही परमात्मा सतचित आनंद के रूप में जाना जाता है। तो व्यापक, व्यापकत्वात्, यानी ब्रह्मा और विष्णु भी जिनका पार नहीं पा सकते, ऐसे, ऐसा देवाधिदेव महादेव ने अग्नि स्तंभ यानी शिवलिंग स्थापित कर दिया। पार नहीं पा सके। इसी का नाम सच्चिदानंद है, इसी का नाम ईश्वर है। अब ईश्वर के दो लक्षण होते हैं।
एक लक्षण तो ईश्वर का हम कल आपको बता चुके हैं, षडेश्वरी संपन्न जो होता है उसे ईश्वर कहते हैं। उत्पत्ति विनाश का जो कारण होता है उसे ईश्वर कहते हैं। प्राणी मात्र को एक प्राणी मात्र को कर्म का फल प्रदान करता है उसे ईश्वर कहते हैं। हमारी प्रत्येक क्रिया का जो साक्षी है उसे ईश्वर कहते हैं। हमारी देह में चेतनता प्रदान कर रहा है वो उसे ईश्वर कहते हैं। अचेतन का व्यवहार चेतनाधिष्ठित होता है तो वो जो चेतनाधिष्ठित है वो ईश्वर है, उसे ईश्वर कहते हैं। जो चींटी को भोजन देता है, हाथी को भोजन देता है, उसे ईश्वर कहते हैं। कौन विधान करता है भोजन का? चींटी एक कण खाती है, हाथी एक मन खाता है। इतना बड़ा पेट कौन बनाता है और इतना छोटा पेट कौन बनाता है? चींटी को क्या खाना है, हाथी को क्या खाना है, ये कौन तैयार करता है, कौन ये विधान करता है? हाथी अगर एक एक कण खाएगा तो हाथी मर जाएगा और चींटी एक मन खा लेगी तो चींटी मर जाएगी। ईश्वर की सत्ता से संचालित होने वाली सारी सृष्टि उससे भिन्न नहीं है। इसलिए बाबा ने कहा, ईश्वर अंत जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। चेतन है, अमल है, सहज है और सुख की राशि है। देखिए क्या मजे की बात है। ईश्वर का अंश होते हुए भी धनी पुत्र का, धनी धनी पिता का पुत्र होते हुए भी कोई पुत्र गरीब कैसे हो सकता है? यही विचार करने की बातें होनी चाहिए, यही चिंतन हमारा होना चाहिए। धनी का पुत्र निर्धन कैसे हो सकता है, तो ईश्वर का अंशी का अंश गरीब कैसे हो सकता है, दुखी कैसे हो सकता है? और ऐसा अंश नहीं है वो। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, अंश अंशी भाव आएगा, धर्म धर्मी भाव आएगा, जन्य जनक भाव आएगा। वो कैसा है? चेतन, चेतन है माने जड़ नहीं है, अमल है माने मल रहित है, चेतन अमल सहज है यानी स्वाभाविक है, कोई बनावटीपन नहीं है, कोई कैतव नहीं है, कोई छल नहीं है। चेतन अमल सहज सुख राशि, सुख का भंडार है, आनंद का भंडार है जिसके पास। आनंद का भंडार होने के बाद भी हम आनंद खोज रहे हैं जबलपुर में, हम आनंद खोज रहे हैं दिल्ली में, आनंद खोज रहे हैं बम्बई में, गोवा में, कश्मीर में। और बाबा क्या कह रहे हैं? आनंद सुख राशि।
चेतन अमल सहज सुख राशि। राशि यानी ढेर, चने का एक दाना और चने का ढेर उसको रास कहते हैं। किसान लोग जानते हैं शब्द को, राशि। पहले खलिहान होते थे, खलिहान में राशि लगती थी, उसके ऊपर नरियल रखा जाता था। फिर एक एक नापने का उसे कुड़ा कहते थे, उसे नापते थे। पहला राम, फिर ब्राह्मण का जाता था, फिर गौ गौ माता का निकलता था, फिर नाई का निकलता था, फिर कपड़े वाले का निकलता, ऐसे सब। उसके बाद किसान जो है अपने घर में राशि ले जाता था, अनाज ले जाता था। ये सुख के साधन हमारे यहाँ बनाए गए। पंचधा विभजेत वित्तम, भागवतकार कहते हैं, अपने धन के पांच विभाग करे, शास्त्र का आदेश। चेतन अमल सहज सुख राशि, चेतनता में जड़ता हो नहीं सकती और चेतन में दुख हो नहीं सकता। जुड़ दुख जड़ में होगा, जहां जड़ता होगी वहीं दुख होगा। फिर कहां से आ गई? सो माया बस भयहु गुसाई, बंध्यो कीर मर कट की नाई। माया के वशीभूत होकर के इसने अपने मूल स्वरूप का त्याग कर दिया। ये माया, माया महाठगनी हम जानी, अव्यक्त नामनी परमेश शक्ति। सत्वा सत्वाभ्याम निर्वक्त अनर्ह अविचारित रमणीय, अघटत घटना पटी यशी माया। जो घटना कभी घटित नहीं हो सकती, उस घटना को घटित कर देने वाली शक्ति को माया कहते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, जाओ मेरी बहन, मैं जिनको माता पिता बनाने वाला हूँ वो कारागार में हैं। मेरे छह बड़े भाई मारे गए हैं, सातवां बड़ा भाई बलदाऊ जी मेरी माँ के गर्भ में जा चुके हैं, उनको निकालो और मेरे पिता की जो दूसरी पत्नी रोहिणी है उसके गर्भ में स्थापित कर दो। मैं आऊँगा, मैं माँ का आश्रय लेकर के कारागार में प्रकट हो जाऊंगा और तुम, तुम्हें, तुम नंद बाबा के यहाँ यशोदा के गर्भ से जन्म ले लेना। वसुदेव जी मुझे नंद बाबा यशोदा के यहाँ छोड़ आएंगे और तुम्हें लेकर के कारागार में आ जाएंगे। ऐसे काम को सिद्ध करने वाली को माया कहते हैं। ये माया।
माया ये करती है, ये संक्षेप में हमने बताया। इसी तरह से माया का चक्र है ये। दो उपाधि हैं, दो उपाधि हैं। ईश्वर की उपाधि है माया, जीव की उपाधि है अविद्या। दोनों की उपाधि अलग कर दें, जीव की उपाधि अविद्या को अलग कर दें, ईश्वर की उपाधि माया को अलग कर दें, नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव परमात्मा तुम्हारा ही स्वरूप है, आनंद ही तुम्हारा स्वरूप है, सत ही तुम्हारा स्वरूप है। सो माया बस भय गुसाई, बंधियो कीर मर कट की नाई। तो भगवान के दो लक्षण किए गए, एक तटस्थ लक्षण और एक स्वरूप लक्षण। तटस्थ लक्षण में क्या है? शिवलिंग स्थापित कर दिया दोनों के बीच में, ब्रह्मा विष्णु के बीच में। पाव आर पार, कहाँ से प्रारंभ है, कहाँ इसका अंत है, आदि है ना अंत है, इसलिए उसका नाम अनंत है। अनंत किसे कहेंगे? इसका कोई अंत नहीं, वही तो अनंत है। नहीं पाया, जब ब्रह्मा विष्णु ने नहीं पाया तो केतकी कहाँ से पा लेती, केतक का फूल कहाँ से पा लेता, नहीं पा सके। ये इनका तटस्थ लक्षण है। तद भिन्ने सति तदबोधकत्वम तटस्थ लक्षणम। अपने से भिन्न होकर के अपना बोध करा देना, ये तटस्थ लक्षण है। और सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म, ये स्वरूप लक्षण है। और ब्रह्म सत्य है, वह ज्ञान है, वह अनंत है। यतो वायमानि भूतानि जायन्ते, येन जातानि जीवन्ति, यत् प्रयन्त्यभिसंवसन्ति तद ब्रह्म विजिज्ञासस्य। ये तटस्थ लक्षण है ब्रह्म का, ईश्वर का। और सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म, ये स्वरूप लक्षण है। लक्षण प्रमाणाभ्याम वस्तु सिद्धिर्जायते, न तो प्रतिज्ञा मात्रेण। किसी भी वस्तु को सिद्ध करने के लिए उसके लक्षण की आवश्यकता पड़ती है। कह देने से कोई मानने वाला नहीं है। ये वस्तु ऐसी है, उसका लक्षण होना चाहिए। अंगूर को करेला कहने लगो, कोई नहीं मानेगा। अंगूर में मधुरता होती है, मधुरता अगर उसमें होगी तो मधुरता माधुर्य के लक्षण से हम उसे अंगूर कहते हैं। इसलिए लक्षण का बोध, तटस्थ लक्षण और स्वरूप लक्षण, अर्थात अद्वय ब्रह्म ही क्या कह रहे हैं नंदिकेश्वर, अद्वय ब्रह्म ही शिव के रूप में विद्यमान है। वेदों के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार सदवस्तु तो एक ही है, एकमेवाद्वितीयम। फिर ये सब क्या है? अद्वितीयता सिद्ध करने के लिए ये जगत प्रपंच है, अद्वितीयता सिद्ध करने के लिए।
देखो, ऐसा है, भगवान हमको आपको दिखाई नहीं पड़ता। इन नेत्रों से परमात्मा दिखाई नहीं पड़ता, जगत दिखाई पड़ता है। तो जगत बिना कारण के कार्य नहीं होता, ये अटल सिद्धांत है। बिना कारण के कोई कार्य नहीं होता। अगर दो साल का बालक आपकी कॉलोनी में घूम रहा है तो आपको ये मालूम है कि बालक भटक गया है, लेकिन इसके माता-पिता तो हैं, क्योंकि बिना माता-पिता के बालक हो नहीं सकता है। इसी तरह से पूरा संसार दिखाई पड़ रहा है, ये भारत दिखाई पड़ रहा है, 140 करोड़ लोग दिखाई पड़ रहे हैं, तो इनका सृष्टिकर्ता तो कोई ना कोई है। वन, पर्वत, नदी, झरना, निर्झर, तालाब, ये सब दिखाई पड़ रहे हैं, तो इसना इनका कोई ना कोई कर्ता तो है। तो वो कर्ता ईश्वर है, तो वो कारण हो गया। अब जगत दिखाई पड़ता है, अर्थात जगत ज्ञात है। और सरल कर देते हैं, जगत दिखाई पड़ता है तो जगत ज्ञात है। ज्ञात जगत से अज्ञात परमात्मा को प्राप्त करना है। आपकी आंखों से परमात्मा दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, कैसे देखेंगे? इसी ज्ञात जगत से, इसी दिखाई देने वाले संसार से परमात्मा को प्राप्त करना है, अर्थात छत पे जाना है तो सीढ़ी का प्रयोग करना है, नसैनी का प्रयोग करना है, छलांग लगानी है। कोई ना कोई साधन के बिना आप छत के ऊपर नहीं जा सकते। परमात्मा को प्राप्त करना है तो कैसे करेंगे? तो विचार करना पड़ेगा। उपादानम किमस्ति ही विचारः सोयमीदृशः। ये वृक्ष दिखाई पड़ रहा है तो विचार आ जाएगा आपके मन में कि निश्चित रूप से बीज होगा। बिना बीज के वृक्ष की कल्पना नहीं की जा सकती, बिना बीज के वृक्ष को सिद्ध नहीं किया जा सकता। इसी तरह से सारी सृष्टि दिखाई पड़ रही है तो सृष्टिकर्ता कोई ना कोई होगा, उसे हम ईश्वर कहते हैं। उसको प्राप्त करने का उपाय क्या है? दृश्यमान जगत को आधार बना करके हम अधिष्ठान तक पहुंच जा पहुंच सकते हैं। आपके आंगन में सांप दिखाई पड़ा, आंगन में सांप दिखाई पड़ा, सांप था नहीं, रस्सी थी, थोड़ा सा मंदांधकार था। बालक रोने लगा। माँ ने पूछा क्या है? कहा माँ सर्प है। कहाँ सर्प है? देखो ये आंगन में है। तो टेढ़ी मेढ़ी ऐसी रस्सी पड़ी हुई थी, धुंधला हो गया था, शाम का समय था। माँ दीपक लेकर के आई, प्रकाश किया, नहीं बेटा सर्प नहीं है, नायम सर्पः। रज्जुम दृष्ट्वा कश्चित बिभेति, तस्य भयस्य निराकरणाय अन्यः कश्चित् तम बोधयति, रज्जुरियम नायम सर्पः। बेटा सांप नहीं है, रस, रज्जू है, रस्सी है। तो भयभीत होने वाले उस पुत्र का, बेटे का भय दूर हो गया। सांप नहीं था, सांप नहीं है, ठीक है, लेकिन रस्सी तो थी। रस्सी के बिना भ्रम नहीं होता उसको। टेढ़ी मेढ़ी जो रस्सी थी उसी ने भ्रम पैदा किया। तो अधिष्ठान के बिना भ्रम नहीं हो सकता है आपको। शंकराचार्य जी क्या कह रहे हैं? श्लोकार्धे न प्रवक्ष्यामि यदुक्तम ग्रंथकोट भी ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्मैव नापरा। लोग कहते हैं, क्या कह दिया शंकराचार्य जी ने? जगत तो दिखाई पड़ रहा है, फिर इसको मिथ्या कैसे कह दिया? तो समझने की बात है, शंकराचार्य जी का अभिप्राय यह है कि जगत तो है, जगत दिखाई पड़ रहा है, जगत की व्यवहारिक सत्ता है, जगत में व्यवहार भी हो रहा है, लेकिन यह जगत सत्य नहीं है। ये अर्थ है, सत्य नहीं है। अब सत्य किसे कहते हैं? जिस जिस वस्तु का कभी परिवर्तन नहीं होता है उसको सत्य कहते हैं। जो कभी मरती नहीं है उसको सत्य कहते हैं। जिसका कभी जन्म नहीं होता उसको सत्य कहते हैं। जिसका आना जाना नहीं होता उसको सत्य कहते हैं। किसी व्यक्ति ने कहा था ना पहले, कुछ दिन पहले, कि सनातन धर्म को जड़ से नष्ट कर दो, उखाड़ दो, ऐसा कुछ वक्तव्य जारी हुआ था। तो अगर सनातन शब्द का प्रयोग कर रहे हो तो आप उसको उखाड़ ही नहीं सकते, क्योंकि सनातन शब्द का अर्थ ही है हमेशा रहने वाला, अजर अमर शाश्वत। कैसे उखाड़ोगे आप? कोई झाड़ पौधा है क्या? पुआरे का झाड़ है कि पकड़ के उखाड़ दोगे? नहीं, हजारों साल हजारों साल हमारे ऊपर विधर्मियों ने शासन किया, वो नहीं उखाड़ पाए, तो आज तो हमारा शासन है, कौन उखाड़ेगा हमको? इन बातों को समझना चाहिए, है ना। इसलिए सनातन शब्द का, सनातन माने सत, सत कहते हैं त्रिकालाबाध्यत्वम इति सत्यत्वम। त्रिकाला जो बाध, त्रिकाल बाधित है जो, वो सत है। तो सत का कभी नाश नहीं हो सकता। यद रूपेण यद निश्चितम, जिस रूप में जैसा है वैसा हमेशा रहता है। यदा कदापि न व्यभिचरति, जिसमें कभी परिवर्तन नहीं होता उसको सत कहते हैं। तो सत परमात्मा का नाम है।
उस सत परमात्मा को जानना है। सत परमात्मा ने जनाने के लिए अपना ही अपना ही स्तंभ उनके दोनों के बीच में खड़ा कर दिया, अग्नि स्तंभ खड़ा कर दिया। सत को जान लोगे, पूरे विश्व को जान लोगे, सत को जान लोगे, बड़े हो जाओगे। कौन बड़ा और कौन छोटा, सत को जानने वाला ही बड़ा है। उपादानम प्रपंचस्य ब्रह्मणो नेत्र विद्यते, तस्मात् सर्व प्रपंचोयम ब्रह्मैवास्ति न चेतरत। है ही नहीं कुछ दूसरा, ब्रह्म के सिवाय दूसरा कुछ है ही नहीं, ईश्वर के सिवाय कुछ दूसरा है ही नहीं। कहा ये जो सब दिखाई दे रहा है, ये तो ऐसे ही दिखाई दे रहा है जैसे एक पिता के विपुल कुमारा, एक पिता के चार बेटे, चार बेटे और चार बेटी, आठ हो गए ना, आठ हो गए। उन आठों में एक ही माता पिता प्रविष्ट हैं। इसी तरह से 140 करोड़ में वो परमात्मा प्रविष्ट है। प्रविष्टान्य प्रविष्टानि तथा तेषु च तेष्वहम्। इसलिए अद्वय ब्रह्म का नाम ही शिव, शिव का ही नाम है, है ना। पुराणों में एकम ब्रह्मत्रयो देवाः ब्रह्मा विष्णु महेश्वराः, एक ही देव है, उसके तीन विभाग हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश। दक्ष यज्ञ का विध्वंस हुआ, सती जी ने देहत्याग कर दिया। पहले तो महादेव को यानी अपने पतिदेव को उन्होंने मनाया, पिताजी यज्ञ कर रहे हैं, हमें यज्ञ में दर्शन करने के लिए जाना चाहिए। महादेव ने कहा बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए। तो सती जी ने कहा दामाद पुत्रवत होता है, बिना बुलाए भी जाया जा सकता है, ससुराल जाने में कोई बुलाने की आवश्यकता नहीं, आपकी ससुराल ससुराल है, चलिए आप, मैं उनकी कन्या हूँ, मेरा मायका है, आपकी ससुराल है, चलिए। महादेव ने कहा नहीं, आपके पिताजी एक आयोजन कर रहे हैं, उस आयोजन में उन्होंने सभी को आमंत्रित किया है, सभी को बुलाया है और मुझे नहीं बुलाया है, इसलिए नहीं जाना चाहिए। बिना आयोजन के कभी भी जाया जा सकता है। सबको निमंत्रण दिया है और मुझे आमंत्रण भी नहीं दिया है। नहीं गए महादेव, सती जी चली गईं। यज्ञशाला में ही अपने पति का अपमान देख करके अपनी देह को छोड़ दिया। जब तक ये शरीर रहेगा माता पिता का शरीर रहेगा जब तक, तब तक माता पिता के नाम से ही यह शरीर जाना जाएगा। कोई बालक बालिका आपके घर में आते हैं तो सबसे पहले आप लोग पूछते हैं, बेटा क्या नाम है आपका? फिर पूछते हैं, आपके पिताजी का क्या नाम है? आपकी माताजी का क्या नाम है? तो बालक बालिका बताते हैं नाम। सती जी ने सोचा, जब तक हमारा यह शरीर रहेगा, तब तक हमें अपने माता पिता के नाम में दक्ष प्रजापति का नाम लेना पड़ेगा। और दक्ष प्रजापति हमारे पति का अपमान करने वाले हैं, अकारण बैरी बने हुए हैं। बहुत से लोग अकारण बैर बना लेते हैं। मुनेरपि वनस्तस्य स्वानि कर्माणि कर्माणि कुर्वतः उत्पद्यन्ते त्रयो पक्षः मित्रोदासीन शत्रवाः। जंगलों में तपस्या करने वाले महात्माओं के भी तीन शत्रु बन जाते हैं। तीन लोग मिल जाते हैं उनको। एक मित्र मिल जाता है, एक शत्रु मिल जाता है, एक उदासीन मिल जाता है। सती जी ने अपनी माँ से कहा, अपने पिता से कहा, पूरा विश्व जिनकी पूजा करता है, जो किसी से बैर नहीं करते, पिताजी आप उनसे बैर करते हैं। क्या अपराध किया है मेरे पति देव ने? और आपके मन में ऐसा बैर उनके प्रति था तो मेरा विवाह उनके साथ क्यों किया है आपने? अपने पिता को उलाहना देने लगती हैं, अपने पति का सम्मान नहीं पाती हैं, यज्ञशाला में ही आसन लगा करके बैठ जाती हैं और योगाग्नि के द्वारा अपनी देह को भस्म कर देती हैं। भस्म करने के पहले संकल्प करती हैं कि यह देह पांच भौतिक देह जिन माता पिता के नाम से जानी जाती थी, आज मैं उसका त्याग करती हूँ। इसलिए उनका नाम सती था। दक्ष प्रजापति, ब्राह्मण देवता, सारे ऋषि मुनि, आचार्य, ब्रह्मा, उद्गाता, अध्वर्यु, होता, प्रस्तोता, यज्ञ में जितने भी ब्राह्मण होते हैं, देख करके, भृगु जी देख करके आश्चर्यचकित करने लगे। यजमान की कन्या, महादेव की पत्नी, सौभाग्यवती स्त्री, यज्ञशाला में शरीर त्याग कर देना, ये तो विघ्न है। ऐसे विघ्न से, ऐसे विघ्न से यजमान का, यजमान की हानि होती है। विधिहीनस्य यज्ञस्य सद्यः कर्ता विनश्यति, ये यज्ञ विधिहीन हो चुका।
और वही हुआ जैसा ब्राह्मण सोच रहे थे। नारद जी ने यहाँ सूचना दी महादेव को कि सती जी ने प्राणत्याग कर दिए हैं और उन्होंने वीरभद्र का संकल्प किया। वीरभद्र उत्पन्न हुए और उन्होंने गणों को, भूत प्रेत पिशाचों को लिया और दक्ष की यज्ञशाला को विध्वंस कर दिया। यज्ञ पूरा नहीं हो सका हो सका, इससे दुर्भिक्ष आता है। यज्ञ किया जाए और पूरा ना हो तो अतिवृष्टि, अनावृष्टि, इति भीति होती है। सभी मिलकर के ब्रह्मा और विष्णु कैलाश में महादेव के पास आए। महादेव से प्रार्थना की, प्रभु अपराध को क्षमा कर दीजिए। महादेव प्रसन्न हुए, हम किसी से बैर नहीं करते हैं और न किसी का अनिष्ट करते हैं। कोई प्रकृति के साथ, ईश्वर के साथ, विधान के साथ, वेदों की आज्ञा के साथ, वेदों का जब उल्लंघन करके अहम को धारण करता है तो थोड़ी शिक्षा देना उसको आवश्यक हुआ करता है। सो हमने वो किया। दक्ष का अभिमान सिर हमने दूर करा दिया। अब आप जो चाहते हैं वो पूरा होगा। वहाँ महा, वहाँ विष्णु भगवान ने कहा, आप लोग भी आरती के समय गाते हैं, हाँ, वो तीनों एका, ऐसी आरती है ना, और जैसे वो ओंकारा, उसकी एक पंक्ति है, वो तीनों एका।
प्रणवाक्षर के मध्य।
हाँ, प्रणवाक्षर के मध्य वो तीनों एका। तो प्रणवाक्षर क्या है? आकार, उकार, मकार, आ उ मा, आ उ मा। तो आ माने विश्व, उ माने तेजस, मा माने प्राज्ञ, विश्व तेजस प्राज्ञ व्यष्टि में ये ओंकार है। और विश्व तेजस प्राज्ञ ये आपकी देह है, आपका शरीर है, मनुष्य का शरीर है। और समष्टि में जाएंगे तो विराट हो जाएगा, तो विराट, हिरण्यगर्भ और अव्याकृत। तो जागृत अवस्था में विश्व, स्वप्न अवस्था में तेजस और सुसुप्ति अवस्था में प्राज्ञ। यहाँ समष्टि में जब जाएंगे तो जागृत अवस्था में विराट, स्वप्न अवस्था में हिरण्यगर्भ और सुसुप्ति अवस्था में अव्याकृत। अव्याकृत और प्राज्ञ दोनों को एक कर दीजिए, ईश्वर की सिद्धि हो जाएगी, बन जाएगा ईश्वर अंत जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। और सरल करके बतावें तो जितने लोग यहाँ बैठे हैं, जो नहीं बैठे हैं वो भी, और जो बैठे हैं वो भी, प्रायः लोग स्वप्न देखते हैं, है ना? सब लोग देखते हैं ना स्वप्न? प्रायः लोग स्वप्न देखते हैं। अच्छा, अब देखने की, देखने का साधन क्या है? किसी भी वस्तु के लिए दर्शन करने की व्यवस्था क्या है हमारे पास? आंख।
जब आप सोते हैं, नींद आ जाती है, आँख बंद रहती है। जब आँख बंद रहती है तो स्वप्न में कौन सी आँख देखती है? सोचा कभी? नहीं सोचा। स्वप्न में ऐसी कौन सी आँख है जो देखती है कि हम भोजन कर रहे हैं? स्वप्न में आपने देखा कि हम उज्जैन गए हैं, जबकि उज्जैन आप एक साल पहले गए थे। तो आज स्वप्न में देख रहे हैं कि आप उज्जैन गए हैं। उज्जैन में महाकाल का मंदिर देख रहे हैं आप, और आपकी आँख बंद है और नींद में है। तो मोहन शाह सब शोभ निहारा, देख ही स्वप्न अनेक प्रकारा। जही जग जामनि जागही जोगी, परमारथी प्रपंच वियोगी। जो प्रपंच से मुक्त है और परमार्थ के पथ पर चलने वाला परमार्थी है, वो तो स्वप्न से बच जाता है, अर्थात जगत के प्रपंच से मुक्त रहता है। लेकिन बाकी लोग तो स्वप्न देखते हैं, आँख बंद है तो कैसे देख रहे हैं? देखने के लिए तो आँख ही है ना सबके पास। तो अब आ जाइए फिर यहीं ओंकार में, अकार उकार मकार, श्री राम में आ जाइए, रकार अकार मकार, हाँ राम और ओम एक कर एक हो जाएँगे। तो विश्व तेजस प्राज्ञ, तो जागृत अवस्था में, जागृत अवस्था में उसकी संज्ञा विश्व हो जाती है और स्वप्नावस्था में उसकी संज्ञा तेजस हो जाती है, और वो तेजस संज्ञा वाला जो है वही रात्रि में स्वप्न में देखता है। आँख बंद है तो कहाँ से देखोगे आप? तो वो जो तेजस है वही स्वप्न का दृष्टा है। अब स्वप्न किसमें आ रहा है? स्वप्न किसे दिखाई पड़ रहा है? स्वप्न का साक्षी कौन है? स्वप्न को जानने वाला कौन है? स्वप्न को सुनाने वाला कौन है? सवेरे कौन सुना रहा है कि मैंने स्वप्न देखा? तो जिसमें स्वप्न है, जिसमें स्वप्न आया, वही स्वप्न का साक्षी है। जिसमें स्वप्न आया वही सवेरे कह रहा है मैंने स्वप्न देखा। वो स्वप्न आया किसको? जो सोया था। सोया कौन था? जिसको स्वप्न आया था। कहाँ जाएँगे आप? उस अव्यक्त से आपकी सत्ता है ही नहीं। उस अव्यक्त के बिना आपकी कोई सत्ता ही नहीं है। मनुष्य की कोई सत्ता ही नहीं है। अव्यक्त से तो ही व्यक्त हुआ है। मया ततमिदं सर्वं जगदव्यक्त मूर्तिनः।
व्यक्त और अव्यक्त। लोग अव्यक्त को ऐसा समझ लेते हैं कि जो दिखाई नहीं पड़ रहा है वही अव्यक्त है। ये साधारण भाषा में ऐसा अर्थ कर सकते हैं। वास्तव में अव्यक्त से वह व्यक्त कैसे होता है, व्यक्त से व्यक्ति कैसे होता है, व्यक्ति से सृष्टि की रचना कैसी होती है, तो यहाँ महादेव के लिए कहा जा रहा है, एकम ब्रह्मत्रयो देवाः ब्रह्मा विष्णु महेश्वराः। एक ही देवता है, तीन नामों से जाना जाता है। नाम सुना जाता है और रूप देखा जाता है। है तत्व एक, तत्व एक है। यथैकस्मिन् घटाकाशे रजो धूमादिभिर्युते न सर्वे संप्रयुज्यन्ते तद्वज्जीवा सुखादभीः। बहुत से लोग ये पूछते हैं सुख और दुख अलग अलग क्यों है? देह भी अलग अलग हैं, सुख दुख भी अलग अलग हैं, ईश्वर तो सब में विद्यमान है, फिर सुख दुख सबको एक सा क्यों नहीं होता? कोई ज़्यादा सुखी है, कोई ज़्यादा दुखी है, कोई दुखी दुख भोग रहा है, कोई सुख ही सुख भोग रहा है, कोई धनी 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 होता जा रहा है, निर्धन निर्धन होता जा रहा है। ये सब होता है ना, ये सब विसंगतियाँ हमारे जीवन में हैं। इनके कारण जानना चाहिए। कारण जानेंगे तो आनंद आएगा। एक हज़ार घड़े रखे हुए हैं, एक हज़ार घड़ों में जल भरा हुआ है, जिस घड़े में धूल पड़ रही है उसी घड़ उसी घड़े का जल मलिन हुआ है, बाकी घड़े का जल स्वच्छ है। यथई कस्मिन घटाकाशे। कर्म का फल सबको भोगना पड़ता है। जहाँ जैसा हुआ है वहाँ वैसा पाना होगा, पाना ही पड़ता है, भोगना ही पड़ता है। इसलिए हमारी भारतीय संस्कृति में पंचदेवोपासना का उपदेश है। शिव, शक्ति, विष्णु, सूर्य और गणेश, ये पांच देवता हैं। उपासना उनकी की जाती है अलग अलग, लेकिन हैं पांचों एक। ज्ञानम गणेशो मम चक्षुरर्कः, शिवो ममात्मा मम शक्तिराद्या। सब एक हैं ये। विभेद बुद्ध्या, भेद बुद्धि से भजंती ये जो भजन करते हैं, माम अंगहीनम, वो मुझे अंगहीन बनाते हैं। भगवान का वचन है। भेद बुद्धि से मेरा भजन जो करते हैं कि इस देवता में शक्ति ज़्यादा है, इस देवता में कम है, वो मुझे अंगहीन करते हैं। इसलिए यही तो विशेषता है हमारे भारत देश की, भारतीय संस्कृति, सनातन हिंदू धर्म की संस्कृति की यह विशेषता है। इसलिए हमको श्रेष्ठ माना गया है।
भगवान के, अरे देह तो उनका एक है और पांच मुख हैं, पंचवक्त्रम त्रिनेत्रम कहते हैं ना आप लोग स्तुति में, पंचवक्त्रम त्रिनेत्रम, पांच मुख हैं परमात्मा, अकेले महादेव के पांच मुख हैं। तो नाम रूप में अपनी शक्ति व्यय नहीं करना चाहिए, नाम रूप से ऊपर उठना है तो सत को जानना है। तो जो अग्नि स्तंभ है, शिवलिंग है, वो सत है, वो सत स्वरूप है, वो है बस। एक वस्तु सिद्ध होती है और एक वस्तु साध्य होती है, इसको भी समझ लो। एक वस्तु सिद्ध होती है और एक वस्तु साध्य होती है। सिद्ध वस्तु क्या है? हमें भगवान का निर्माण नहीं करना है, हमें भगवान को पाना है। भगवान सिद्ध है। सिद्ध माने बनी हुई वस्तु। खीर पक गई माने सिद्ध हो गई। जब तक दूध अलग है, चावल अलग है, शक्कर अलग है, तब तक उसको खीर नहीं कहते आप, तस्मई नहीं कहते। और जब तीनों मिलकर के चूल्हे में पका दिए माता जी ने तो सिद्ध हो गई वो, वो खीर पक गई। तो पकी हुई खीर कोई खीर नहीं बनाना है, है ना। इसी तरह से परमात्मा सिद्ध हैं, आपको शिवलिंग नहीं बनाना है, आपको शिवलिंग की आराधना करनी है। आपने परमात्मा श्री राम को नहीं बनाना है, परमात्मा श्री राम का मंदिर बनाना है। आपको द्वारकाधीश का निर्माण नहीं करना है, द्वारकाधीश को छप्पन भोग लगाना है। आपको महादेव का निर्माण नहीं करना है, महादेव पर बेलपत्री चढ़ाना है बस। तो सिद्ध और साध्य, बेलपत्री चढ़ाने से आपका साध्य सिद्ध होगा और महादेव तो सिद्ध हैं। जितने भी देवी देवता हैं सब सिद्ध हैं, उनका निर्माण नहीं करना है आपको। आपको अपने पिताजी की आराधना करना है, आपको अपनी माताजी की आराधना करना है। हमारे सबके पिता महेश्वर हैं, हमारी सबकी माँ भगवती उमा, हेमवती उमा है, पार्वती जी हैं। हमें उनकी आराधना करनी, उनकी आराधना करनी। इसी तरह से भगवान में पंचकृत्य हैं, देवादिदेव महादेव में पंचकृत्य हैं। सृष्टि, स्थिति, पालन, तिरोधान और अनुग्रह, ये पांच कृत्य हैं। सृष्टि की रचना होती है, विष्णु भगवान उसका पालन करते हैं, महादेव अपने में प्रलय कर लेते हैं, तिरोधान करते हैं और अनुग्रह भी करते हैं।
इन पांचों में जो चार कृत्य हैं, वो चारों कृत्य संसार का विस्तार करते हैं। और पांचवा जो कृत्य है, उसका नाम है अनुग्रह। अनुग्रह माने मोक्ष की प्राप्ति। ये मोक्ष है। जिसके पालने के बाद कुछ प्राप्त नहीं करना होता है। मोक्ष पाने के बाद कुछ प्राप्त नहीं करना है। जब तक मोक्ष नहीं प्राप्त है, चार होते हैं ना, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। सबको प्राप्त करना पड़ता है। और मुक्त आप हैं, मुक्त ना होने का जो अज्ञान है, उस अज्ञान को मात्र दूर करना होता है, बस। आप नित्य मुक्त हैं, लेकिन नित्य मुक्त ना होने का अज्ञान हमें जो हो गया है, उस अज्ञान को दूर करना पड़ता है। उसको दूर करने का, करने के लिए ही ये सब उपक्रम है। वेद शास्त्रों का अध्ययन, पुराणों का पठन, पाठन, कथा, विस्तार, यज्ञ, जप, तप, मख, इष्टापूर्त, दत्त, कर्म, ये सब इसलिए कर्मत्रयी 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 होती है। एक इष्ट कर्म होता है, दूसरा दत्त होता है और तीसरा दूसरा पूर्त होता है और तीसरा दत्त होता है। इष्ट कर्म क्या है? अग्निहोत्रम तपः सत्यम वेदानां चानुपालनम आतिथ्यम वैश्वदेवंच इष्टमित्यवधीयते। अग्निहोत्र करना, तपस्या करना, सत्य बोलना, वेदों का पाठ करना, वेदों का पाठ करवाना, अतिथि की सेवा करना, भूखे को भोजन कराना, ये इष्ट कर्म हैं, ये करना चाहिए। नहीं कर सकते, कहा ये सब हमसे नहीं होता, हम कहाँ यज्ञशाला बनाएँगे, कहाँ महामृत्युंजय का यज्ञ करेंगे, उतना साधन हमारे पास नहीं है। तो हमारी संस्कृति बड़ी उदार है। दूसरा विधान कर दिया, पूर्त कर्म करो। पूर्त कर्म क्या है गुरुदेव? तो ऋषियों ने कहा, स्मृतिकारों ने कहा, बापी कूप तडागादि देवता यतनानि च अन्न प्रदान राम पूर्तमित्यविधीयते। बापी बनानी चाहिए, कुआँ बनाना चाहिए, तालाब का निर्माण कराना चाहिए, औषधालय बनाने चाहिए, स्कूल बनाना चाहिए, शिक्षा के केंद्रों का निर्माण करना चाहिए, वेदों का पठन पाठन का इंतजाम करना चाहिए, गौशाला बनानी चाहिए, गायों को भोजन कराना चाहिए, अन्न प्रदान आराम, पानी की परब करनी चाहिए और भूखों को भोजन कराना चाहिए। पूर्त कर्म कितना सरल है। मनुष्य करना नहीं चाहता, जो करना नहीं चाहता वो कुछ नहीं कर सकता। गच्छन पिपील को याद, गरुड़ उड़ना नहीं चाहता, चलना नहीं चाहता, नहीं उड़ेगा, चींटी पहाड़ चढ़ जाएगी।
<clears throat> तीसरा है दत्त कर्म। दत्त कर्म कहते हैं शरणागत की रक्षा करना, किसी जीव की हत्या न करना, जीवानाम चाप्यहिंसनम, शरणागत संत्राण जीवानाम चाप्यहिंसनम, बहिर्वेदी च यद्दानम दत्तमित्यभिधीयते। यज्ञशाला में यजमान से दक्षिणा लेकर यज्ञशाला के बाहर जब ब्राह्मण आ जावें, उस समय ब्राह्मणों को दक्षिणा देना, इसे दत्त कर्म कहते हैं। कर्मत्रयी है, ये करना चाहिए। कितने उपाय बताए, ऐसे बहुत से उपाय हैं। धर्म पालन करने की इच्छा जागृत मन में हो जावे, बहुत उपाय हैं। धर्म का स्वरूप व्यापक है। हमारी करने की निष्ठा मार्ग का अन्वेषण कर लिया करती है, खोज लेती है मार्ग। पंचवक्त्रम त्रिनेत्रम, भगवान के महादेवादिदेव महादेव के पांच मुख हैं। प्रथम मुख क्या है? सद्योजात है। सद्योजात उनका पहला मुख। पांचों का एक एक पंक्ति में सुना देते हैं। उनका ध्यान है सद्योजात मुख का ध्यान कैसे करें? सद्योजातम प्रपद्यामि सद्योजाताय वै नमो नमः, है ना, मंत्र पढ़ते हैं ना ब्राह्मण लोग। ये सद्योजात नाम का महादेव का जो मुख है उसके लिए, उसके लिए यह वैदिक ध्यान है, ये वैदिक ध्यान। दूसरा जो उत्तर वक्त्र है उसका नाम है वामदेव, और वामदेव भगवान का ध्यान है वामदेवाय नमः, ज्येष्ठाय नमः, श्रेष्ठाय नमः, कालाय नमः, कलविकरणाय नमः, मनोन्मनाय नमः। ये वामदेव भगवान का ये दूसरा मुख है उनका। तीसरा मुख जो है भगवान सदाशिव का दक्षिण वक्त्र है और उसको अघोर कहते हैं। अघोर, सद्योजात, वाम, वामदेव और अघोर, तीन मुख हो गए। अघोरेभ्योत घोरेभ्यः, घोर घोर तरेभ्यः। जो अभिषेक कराते हैं श्रावण मास में रुद्राभिषेक, वो सब इन रुद्राभिषेक कराते हैं, वो सब इन मंत्रों को श्रवण करते हैं। हम्म। और चौथा मुख भगवान का है तत्पुरुष। तत्पुरुष नाम का चौथा मुख है परमात्मा का। उनका ध्यान है तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो देवः तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्, तो बोलते हैं ना।
और पांचवा मुख है भगवान का ईशान। ईशान का भी ध्यान है, ईशानस्त्र विद्यानाम ईश्वर ब्रह्माधिपतिर ब्रह्मणोधिपतिर अस्तु सदा शिवोम। ऐसा ध्यान। ये पांच मुख परमात्मा के। एक की आराधना कर लो, एक का ही ध्यान कर लो, पांचों का ध्यान कर लो, है ना। तो भगवान के पंचम मुख का नाम है ईशान। ये भगवान देवाधिदेव महादेव। अब पांच मुख वाले ये महादेव, इन्होंने क्या किया? ब्रह्मा और विष्णु के बीच में शिवलिंग स्थापित कर दिया। कोई कह पाएगा कि इनका वास्तविक स्वरूप क्या है? पांच मुख वाले हैं कि जटाधारी हैं कि वाम विभागे गिरजा रूपम अतिललितम, वामांक में पार्वती जी को बिठाने वाले हैं, सती के साथ विवाह करने वाले हैं, दक्ष का यज्ञ विध्वंस करने वाले हैं कि जालंधर को सजा देने वाले हैं, कामदेव को भस्म करने वाले हैं। कहीं आप स्थिर हो सकते हैं क्या इनके स्वरूप में? नहीं हो सकते। जितना ही आप पढ़ते जाएंगे उतना ही बढ़ते जाएंगे, उतने ही आपके ज्ञान विज्ञान में महादेव के नाना प्रकार के स्वरूप स्थापित होते जाएंगे। इसलिए भगवान ने कहा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, मैंने जो यह लिंग स्थापित कर दिया है, अग्नि स्तंभ स्थापित कर दिया है, इसके महत्व को पालो, इसका आदि अंत पालो, वही सबसे बड़ा है, चाहे वो कोई हो। हम लोगों को भी आराधना का आदेश दिया। भगवत पादाद्य शंकराचार्य ने जब चार मठों की स्थापना की तो चारों मठों में चार चंद्रमौलीश्वर भगवान स्थापित किए, चार श्रीयंत्र स्थापित किए और शिव शक्ति की स्थाप पूजा का आदेश दिया, पंचदेवोपासना का उन्होंने आदेश दिया। यही धर्म है, यही सनातन धर्म है। इस धर्म का बोध हमें उपनिषदों से होता है, उपनिषदों से होता है। उपनिषद किसे कहते हैं? मूल तो उपनिषद है ना, वेदों का वेदांत, वेदों का अंतिम भाग, वेदों में एक लाख मंत्र, अस्सी हजार अस्सी हजार मंत्र कर्मकांड का प्रतिपादन करते हैं, सोलह हजार मंत्र उपासना कांड का प्रतिपादन करते हैं, चार हजार मंत्र ज्ञान कांड का प्रतिपादन करते हैं। उनमें उपनिषद है जो हमारे दोषों को विशीर्ण कर दे, जो परमात्मा का बोध करा दे, जो ब्रह्म विद्या प्राप्त करा दे, अविद्या को जो नष्ट कर दे, उसका नाम है उपनिषद। सदलरी विसरण गति अवसादन यो, परमात्मा के पास जो हमें बिठा दे, उपसमीपे, ईश्वर के पास जो बिठा दे। सर्वम खलमिदं ब्रह्म तज्जलान इति शांतमुपासीत।
उपासनीय ब्रह्म की उपासना का विधान करने वाले ग्रंथ को उपनिषद कहते हैं। का तज्जलान तज्जलान तस्मात् जायते इति तज्जः, जिससे पूरा संसार उत्पन्न होता है। तस्मिन लीयते इति तल्लह, उसी में जिसका विलय हो जाता है, प्रलय हो जाता है, उसी में समाहित हो जाता है, जिसमें निवास करता है उसी में समाहित हो जाता है, जिससे उत्पन्न होता है उसी में समाहित हो जाता है, जिससे उसकी उत्पत्ति होती है, जिसमें उसका प्रवेश होता है, जिसमें वो पालित होता है, उसी में उसका प्रलय होता है। उस ब्रह्म का ज्ञान हमें उपनिषदों से होता है। एताः उपनिषदाः वेदानां सारभूतानां सिद्धांतानां प्रतिपादकाः। ये उपनिषद हमारे हमारे उपनिषद हमें वेदों का सार बताते हैं, वेद ज्ञान प्राप्त करा देते हैं। और तदन तदनु अनुप्राणने, तदन अनुप्राणने श्वास लेते हैं। किसमें हम सांस श्वास लेते हैं? उसी में श्वास लेते हैं, स्वस्ति उसी में श्वास लेते हैं, जिसमें उत्पन्न हुए हैं उसी में श्वास ले, श्वास लेते हैं। श्वास लेने के लिए किसी को कोई प्रयास नहीं करना पड़ता। सोते समय भी श्वास अपने आप निर्बाध चलती है। अपने आप इक्कीस हजार छह सौ बार इस नासिका में से श्वास का आवागमन मुख या नासिका में से होता ही रहता, अनवरत। प्रत्येक काम के लिए आपको प्रयास करना पड़ता है, श्वास लेने के लिए आपको कोई प्रयास नहीं करना पड़ता। अब वो कोई व्यक्ति बीमार हो जाए और जिसको वो कोई मशीन वगैरह लगा देते हैं, वो अलग विषय है, वो आपातकाल है। लेकिन स्वाभाविक सिद्धांत तो यही है कि किसी को कोई प्रयास नहीं कर, करना पड़ता श्वास लेने के लिए। हाँ, श्वास रोकने के लिए प्रयास करना पड़ता है, उसको प्राणायाम कहते हैं। आप जितना ही रेचक पूरक कुंभक, रेचक कुंभक पूरक करेंगे, अनुलोम विलोम से करेंगे, आपकी आयु निश्चित है। आपकी आयु का, मनुष्य की आयु का आधार श्वास है। श्वास में आप श्वास को जितना रोकेंगे आयु में उतनी ही वृद्धि होगी। इसलिए 30 सेकंड, 30 सेकंड रोकना चाहिए और फिर धीरे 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 तीन मिनट तक श्वास को रोकने का प्रयास करना चाहिए। उसके आगे अगर रोकना हो तो फिर योगी गुरु से जाकर के आज्ञा लेकर के आगे रोकने का विधान करना चाहिए। आपकी प्रतिदिन तीन मिनट की आयु बढ़ती जाएगी अगर तीन मिनट आपने रोक लिया तो। उंगली से नाक बंद करना एक क्रिया है, अगर बिना बंद किए कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो इसका प्रयोग करना चाहिए, प्राणायाम करना चाहिए। प्राणायाम परायणा।
अब आप देखिए ईश्वर और जीव, ईश्वर भी श्वास लेता है, जीव भी श्वास लेता है। अब दोनों अलग कैसे हो सकते हैं? ईश्वर श्वास लेता है, इसमें क्या प्रमाण है? इसमें वेद प्रमाण है। मनुष्य श्वास लेता है, ये क्या प्रमाण, कौन प्रमाण है? मनुष्य खुद ही प्रमाण है, ले रहा है श्वास, किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। आप संसार को जानने के लिए प्रमाण खोज सकते हैं, लेकिन मैं हूँ कि नहीं हूँ यह जानने के लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। अहमस्मि, मैं हूँ कि नहीं हूँ, इसके लिए आप किसी पत्रकार से पूछेंगे कि आधार कार्ड से पूछेंगे मैं हूँ कि नहीं हूँ? अरे आप हो तभी तो आधार कार्ड बना। कि चुनाव आयोग से पूछेंगे कि भागवत जी खोलेंगे कि मैं हूँ कि नहीं, खोजूं भागवत जी में खोजूं? नहीं, आप हैं, आपको किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है कि आप नहीं हैं। खोजना क्या है? खोजना यह है कि आप कौन हैं, इतना ही जानना है बस। और इस यह जानने में यह जानना है कि जो हम जान रहे हैं वो हम नहीं हैं, बस। जो हम अपने आप को जान रहे हैं वो हम नहीं हैं, यही जानना है, और कुछ जानने की आवश्यकता न। विजानामि यद वेदमस्मि निन्यासन्नद्धो मनसश्चरामि। मैं कौन हूं, मैं कहां से आया हूं, मुझे क्या करना चाहिए, मेरा लक्ष्य क्या है और लक्ष्य को पाने का साधन क्या है, यही जानना है। आ जाइए श्वास पर आ जाइए, नहीं तो बात अधूरी रह जाएगी। ईश्वर भी श्वास लेते हैं, हम भी श्वास लेते हैं। ईश्वर अंत जीव अविनाशी, ममई वांसो जीव लोके जीव भूतो सनातना। सिद्ध हो रहा है। ईश्वर श्वास लेते हैं, क्या प्रमाण है? आप श्वास लेते हैं, इसका प्रमाण हमने बता दिया, आप ही हो, दूसरा कोई नहीं है। श्वास नहीं ले रहे हैं, क्या प्रमाण है? डॉक्टर प्रमाण है। डॉक्टर कहेंगे अब ठीक है, बस तैयारी करो, हो गया, श्वास बंद हो गई। अस्सी नब्बे साल के हो गए, श्वास बंद हो गई, हो गया, कोई प्रमाण की आवश्यकता ही नहीं। आपकी श्वास बंद हुई कि आपकी सत्ता गई। अब ईश्वर का क्या है? ईश्वर श्वास लेता है, इसमें क्या प्रमाण है? तो वेद प्रमाण है, श्रुति प्रमाण है। यस्य निश्वसितं वेदाः वीक्षितमेतस्य पंचभूतानि स्मितमेतस्य सचराचरम सुप्तंच महाप्रलयाः।
चारों काम एक साथ हो रहे हैं, एक में हो रहे, एक बार में हो रहे। परमात्मा की श्वास से वेद निकले, ये कहा जा रहा है। यस्त निश्वसितम वेदाः, इसका मतलब परमात्मा की श्वास चल रही है, तभी ना वेद निकले। और हमारी हमारी आपकी श्वास चल रही है, आप उंगली लगा के देख लो नाक के नीचे, प्रमाण है। सरलता से समझा रहे हैं, इनके भाष्य भी सुनाए जा सकते हैं। <clears throat> तो ईश्वर और जीव दोनों ही श्वास ले रहे हैं। यस्य निश्वसितम वेदाः, श्वास ली तो वेद प्रकट हुए, आंख खोली, आंख खोली। आपका बेटा, माताओं को बेटा बेटी होते हैं, जब आंख खोलते हैं सबसे पहले तो किसको देखते हैं? माँ को देखते हैं। आंख खोली, पूरा संसार स्मित, पंचभूतानी, आंख खोली तो उन्होंने देखा कि उनके सामने पंच तत्व खड़े हुए हैं, पंचभूत खड़े हुए हैं, पृथ्वी, जल, तेज, आकाश, वायु, हो गए ना पांच। क्षिति, जल, पावक, गगन, समीर। आंख खोलने खोलते ही पांचों को अपने सामने खड़ा देखा, पंचभूतानी। क्या हुआ? पंचभूतों को आदेश हो गया, देख दृष्टि मात्र से क्या आदेश हुआ? स्मित में तस्य सचराचरम, दोनों ओठों में मुस्कुराहट आई भगवान के, परमात्मा परमात्मा मुस्कुराने लगे। और जैसे ही मुस्कुराहट आई यहाँ ओठों में, वैसे ही जगत की सृष्टि हो गई, पूरा संसार बन गया। और सुप्तंच महाप्रलयः, लाखों वर्ष के बाद एक दिन उनकी आंखों में झपकी आ गई, सो प्रलय हो गया, सो पूरा पूरा पूरी पृथ्वी जलमग्न हो गई, सब जल में समाहित हो गया। यही प्रलय है उनका, परमात्मा का। इसलिए वह परमात्मा क्या नहीं कर सकता। जिन लोगों के मन में संशय होता है उनको इन इन मंत्रों के अर्थों को जानना चाहिए, संशय दूर हो जाएगा। अब यहाँ एक प्रश्न की हुआ, यही बात हमने सुनाई एक प्रवचन में, तो वहाँ एक पंडित जी थे, अच्छे थे, विद्वान थे, तो उन्होंने पूछ लिया कि महाराज जी आप तो वेदों में, वेदों को तो कहा गया है कि वेद अपौरुषेय हैं, यानी पुरुषों ने नहीं बनाए हैं, किसी पुरुष की कृति नहीं है, और आप कह रहे हैं यस्य निश्वसितम वेदाः, ईश्वर की नाक में से, श्वास में से वेद प्रकट हुए, तो इसका मतलब यह हुआ कि ईश्वर पहले हुआ, वेद बाद में हुए। तो ये बात समझनी चाहिए कि श्वास पहले होगी तभी ना चलेगी। अगर ईश्वर की श्वास में से वेद प्रकट हुए, इसका मतलब कि वेद श्वास के पहले थे तभी ना श्वास में से निकले। घर में से घर मालिक निकलेगा तो घर का मालिक पहले होगा तब ना घर मालिक निकलेगा। तो श्वास में से यदि वेद निकले तो वेद पहले थे ना श्वास में तभी ना निकले, तो कैसे निकलते? ये बात समझने की। हम वेदों से ईश्वर को जानते हैं। एष धर्म सनातना, ये सनातन धर्म का सिद्धांत है। हम वेदों से परमात्मा को प्राप्त करते हैं, जानते हैं, उनकी कृपा को पाते हैं। वो वेद, वो जो वेद हैं, उन जो वो वह जो ज्ञान है, ये हमें उपनिषदों से प्राप्त होता है। क्योंकि उपनिषद सत, चित और आनंद का उपदेश करते हैं। सत क्या है? त्रिकालाबाध्यत्वम सत्यत्वम। जो असत नहीं है वह सत है, अर्थात वह त्रिकाला बाधित है। चित्त क्या है? अवेद्यत्वे सति अपरोक्षत्वम चित्तम सप्रकाशकत्वम। अवेद्य होते हुए भी जो है, अर्थात मैं अवेद्य हूँ, मैं चैतन्य हूँ, मैं दुख रहित हूँ, ऐसा ज्ञान जिसे है उसे चित्त कहते हैं। और सर्वोपलव रहितम आनंदत्वम, जो सुख स्वरूप है, आनंद है, अर्थात शिवोहम सच्चिदानंदोहम, शिवोहम का डंका बजाना पड़ेगा, ये ब्रह्म द्वैत का अब मिटाना पड़ेगा। शिवोहम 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 सच्चिदानंदोहम, ये जब तक नहीं पाएंगे तब तक जीवन में आनंद की प्राप्ति नहीं होगी। भोग प्राप्त होंगे, धन प्राप्त होगा, वैभव प्राप्त होगा, इन सबसे आपको आनंद चाहिए। इन सबके होते हुए भी आनंद की प्राप्ति नहीं होगी, क्योंकि आनंद लेने का अभ्यास आपका छूट गया है, भोगों का अभ्यास पड़ गया है। जो संस्कार होता है वही उद्बुद्ध होता है। तो भोग भोगने का संस्कार जो पड़ा हुआ है, जैसे गाय के बछड़े को दूध पीने का जो संस्कार बना हुआ है, तो वो बछड़ा जैसे ही जन्म लेता है तो गाय के स्तन में मुख डाल करके स्तन को चूसने लगता है। पूर्व जन्मान भूतार्थ स्मरणान मृग शावकः जननी स्तन्यपानाय स्वयमेव प्रवर्तते। अपने आप गाय का दूध पीने लगता है वो गाय का बछड़ा। जी, इसी तरह से, इसी तरह से आ कर्म के फल की भी बात है, बीच में याद आ गया तो सुना देते हैं। जैसे हजारों गाय, हजारों बछड़ों में गाय अपने बछड़े को खोज लेती है, इसी तरह से हमारे कर्म का फल जहां हम जन्म लेते हैं हमारे साथ ही पैदा हो जाता है।
यथा धन सहस्रेशु वत्सम बिंदति मातरम। इसी तरह से हमारा कर्म का फल भी हमको खोज लिया करता है। इसलिए इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य है अच्छे कर्म करना चाहिए। खूब अच्छे अच्छे काम करो, अच्छा संस्कार बनेगा, आपके जन्म का निर्धारण आपके की, किया, किए किए हुए कर्म का फल ही बनेगा। वही निर्धारित करेगा कि आप कहाँ पैदा होने वाले हैं। दूसरा जन्म जब होगा, दूसरा जन्म होगा, ये पक्की बात है, नहीं होगा ऐसा मत सोच लेना। इसमें प्रमाण है, प्रत्यक्ष प्रमाण भी है, शास्त्र भी प्रमाण है। तो जन्म तो होगा, अब कैसे होगा, क्यों होगा, कब होगा, कहाँ होगा, ये चारों काम ईश्वर के पास हैं। आपके पास इतना ही है कि आपको अच्छा करना है कि बुरा करना है। तो अच्छा करना है यह बताने के लिए ये पंडाल है, ये सभा है, ये मंच है, ये पुराण है, ये भागवत जी हैं, ये आश्रम है, ये संत महंत हैं, विद्वान हैं, ये सब हमारे साधन हैं। इन साधनों से हमें साध्य को प्राप्त करना है। इसलिए भगवान को कह दिया, उनका स्वरूप लक्षण कर दिया, सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म। अर्थात ज्ञान है, चेतन है तो वो जड़ नहीं है। किसी ने कहा कि परिच्छिन्न होगा, कहा नहीं, इसलिए श्रुति ने अनंत कह दिया। तो सत्य कहने से काल परिच्छिन्नता का निषेध हो गया, ज्ञान कहने से विषय परिच्छिन्नता का निषेध हो गया। अर्थात देश काल वस्तु से अपरिच्छिन्न असंगोयम पुरुषः, उसी का नाम शिव तत्व है। शिव तत्व है। उपनिषदों का जो आदेश होता है ना, वो बिल्कुल स्पष्ट है। आरात, आरात माने उपकारक, सद्यः फल प्रदान करने वाला, तुरंत फल देने वाला होता है। इसलिए हमारे धर्मशास्त्र, हमारा स्मृति, हमारे पुराण, ये सब उपदेश करते हैं। सारे धर्मशास्त्र ही कहते हैं धर्म का पालन करना चाहिए। क्यों करना चाहिए धर्म का पालन? क्या करोगे? धर्म का पालन नहीं करोगे तो करोगे क्या? जो करोगे उससे रोटी कपड़ा मकान मिलेगा। जो कुछ भी करोगे उससे रोटी कपड़ा मकान मिलेगा। वह नहीं मिलेगा जिसे प्राप्त करने के लिए मनुष्य का शरीर प्राप्त हुआ है। और रोटी कपड़ा मकान मनुष्य को चाहिए। मनुष्य के अतिरिक्त और चौरासी लाख शरीर हैं। एक शरीर मनुष्य का मान लें देह, तो तिरासी लाख निन्यानबे हजार नौ सौ निन्यानबे शरीर और हैं। वो कहाँ मकान बनाते हैं?
वो कहाँ नौकरी करते हैं? वो कहाँ चपरासी बनते हैं? वो कहाँ मजदूरी करते हैं? वो कहाँ पर जाके कारखाने में काम करते हैं? वो कहाँ हवाई जहाज़ में बैठ कर के यात्रा करते हैं? नहीं करते। पशु कुछ करता है क्या? मेंढक मछली कुछ करते हैं क्या? मछली पानी में रहती है, पानी का भोजन करती है, पानी में ही सोती है, पानी उसका संसार है। तब भी लोग कांटा लेके मारना बैठ जाते हैं, जाल बिछा करके मारने बैठ जाते हैं उनको। अकारण वैरणव भवंती, बिना कारण के लोग बैरी हो जाते हैं। पक्षी कहाँ कोई काम करते हैं? सब कुछ मिलता है ना उनको। वृक्ष ही उनका घर है, वृक्ष में लगे हुए कोमल पत्ते उनका भोजन है, उसी में संतान हो जाती है उनको, उसी में उनका रहन सहन होता है। मनुष्य को कितना करना पड़ता है, बहुत करना पड़ता है। करना कोई दोष नहीं है, लेकिन वही भी करना है जिसको करने के लिए शरीर मिला है। शरीर के लिए आप कर रहे हो ना, शरीर को क्या करना है फिर? शरीर के लिए सब कुछ कर रहे हैं हम, शरीर के लिए ही दुकान मकान सब कुछ है ना। तो शरीर क्या कर रहा है फिर? शरीर को क्या करना है? आप शरीर के लिए कर रहे हैं, शरीर को क्या काम है? धुंधकारी ने पिताजी को परेशान किया, आत्मदेव परेशान हो गए। गोकर्ण आए, गोकर्ण ने उपदेश दिया, पिताजी धर्मं भजस्व सततम त्यज लोक धर्मान, सेवस्य साधु पुरुषान जही काम तृष्णा। पिताजी धर्म का पालन करो, धर्मं भजस्व सततम। धर्म का ही पालन करता रहा बेटा का नहीं, त्यज लोक धर्मान। देह के लिए जितने उपाय किए जा रहे हैं, देह के सम, देह को सुखी रखने में जितने प्रयास किए जा रहे हैं, उन प्रयासों से बढ़कर के भी जिसने यह मानव देह प्रदान की है उसको जानना इस मनुष्य का पहला उद्देश्य होना चाहिए। एक तत्व को जान लेने से सारे ज्ञान अपने आप हमारे पास आ जाते हैं। एक तत्वे श्रुतम सर्वम अश्रुतम चाश्रुतम भवेत्, अमतम चामतम तद्वत् विज्ञातम तद्बुद्धते। बेटा क्या तूने उसको जान लिया जिसको जानने के बाद कुछ जानना नहीं होता है? क्या तूने उसका मनन कर लिया जिसके मनन करने के बाद कुछ मनन नहीं करना होता? क्या तूने उसको सुन लिया जिसका श्रवण कर लेने के बाद कर्णेंद्रिय कुछ सुनना ही नहीं चाहती है? उसने कहा नहीं पिताजी।
श्वेत केतु बोला, नहीं पिताजी, ऐसा तो मैंने नहीं जाना है। तो फिर तुम कैसे कहते हो कि मैंने सर्वाधीता सारी विद्याओं का अध्ययन कर लिया है? तुम्हारा ज्ञान अधूरा है अभी। अभी तुमने जो अध्ययन किया है वही तुम्हारे पास है। एक तत्व ऐसा है जिसको जान लेने के बाद कुछ भी जानने की इच्छा नहीं होती। छांदोग्य उपनिषद में कथा है श्वेतकेतु की, आख्यायिका है, बहुत सुंदर। उस तत्व को पकड़ना है, वो धर्म के पालन से ही आएगा। अब धर्म क्या है? कल हमने यही प्रवचन छोड़ा था कि धर्म किसे कहते हैं। तो धर्मः त्रिविधो भवति, ये भी बता देते हैं। धर्म तीन प्रकार का होता है, एक सामान्य धर्म, एक विशेष धर्म और एक आपद धर्म। पहले सामान्य धर्म की ही बात करते हैं। <clears throat> सामान्य धर्म क्या है? सामान्य धर्म मनुष्य मात्र के लिए है, प्राणी मात्र के लिए है। चाहे कोई भी हो, मनुष्य है तो उसके लिए यह धर्म है। शारीरम वाचिकम मानसंच कर्म श्रुति स्मृति सिद्ध धर्माख्यम यद विषया जिज्ञासा अथा तो धर्म जिज्ञासा। धर्म की जिज्ञासा करनी चाहिए, है ना? धर्म की जिज्ञासा करना चाहिए। वेदांत में आता है अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। अब ब्रह्म की जिज्ञासा करनी चाहिए। अथा तो माने इसके बाद, किसके बाद? साधन चतुष्टय संपन्नम भूत्वा ब्रह्म जिज्ञासा कर्तव्या। साधन चतुष्टय संपन्न होकर के ब्रह्म जिज्ञासा करनी चाहिए। इसी तरह से धर्म जिज्ञासा करनी चाहिए। धर्म की जिज्ञासा क्यों करनी चाहिए? क्योंकि धर्म के ज्ञान के बिना भजन नहीं होगा। भजन क्यों करना है? क्योंकि जब तुम माँ के गर्भ में थे, माँ के पेट में थे, परमात्मा को आपने वचन दिया था कि मुझे गर्भवास के दुख से मुक्त कर दीजिए, मैं आपका भजन करूंगा। कौल करार किया था वहाँ, वहाँ प्रतिज्ञा की थी आपने। प्रत्येक प्राणी ने प्रतिज्ञा की थी परमात्मा से कि गर्भवास के दुख से मुझे मुक्त कर दीजिए, मैं आपका भजन करूंगा। अशुभ क्षय कर्तारम फल मुक्ति प्रदायकम यदि योन्यः प्रमुंचामि, यदि योन्यः, योनि से अगर मैं छुटकारा पा लेता हूँ, मुच्चेत ध्याये ब्रह्म सनातनम। लोग कहते हैं सनातन धर्म कहाँ से आया? गर्भस्थ शिशु सनातन धर्म की प्रतिज्ञा कर रहा है कि यदि मैं मुक्त हो जाता हूँ, गर्भवास से मुक्त हो जाता हूँ तो मैं आपका भजन करूँगा। कहाँ से सनातन आ रहा है आप देखिए, उसने तो वेद शास्त्र नहीं पढ़े गर्भस्थ शिशु ने। वहाँ भी वो कह रहा है, प्रार्थना कर रहा है। इसलिए धर्म का हमें पालन करना है, क्योंकि हमने प्रतिज्ञा की थी, भगवान को वचन दिया था कि हम जन्म लेने के बाद आपका भजन करेंगे। और सामान्य धर्म के दस लक्षण हैं। धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचमिंद्रिय निग्रह, धीर विद्या सत्यमक्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। ये सामान्य धर्म के दस लक्षण हैं। इनका पालन करने वाले, ये सबके लिए है, प्राणी मात्र के लिए करना चाहिए। धारण करना, धर्म को धारण करना, सत्य बोलना, धृति क्षमा क्षमा कर देना, दम इंद्रियों का निग्रह करना, मन का निग्रह करना, तितिक्षा दुखों को सहन करना, चोरी नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, धृति क्षमा दमस्तेयम शौचम इंद्रिय, शौच यानी पवित्रता, पवित्र रहना, इंद्रिय निग्रह, इंद्रियों को वश में रखना, आँख को बस में रखना, सोना पड़ा हुआ है नहीं उठाना, आँखों नहीं देखा ना कि सोना पड़ा है, नहीं उठाना है, बिना दिए नहीं लेना है। अदत्वा। धीर विद्या सत्यम क्रोधो, धी माने तत्व जिज्ञासा बुद्धि और विद्या माने ज्ञान। धीर विद्या सत्यम क्रोधो, क्रोध रहित होना, ये धर्म के दस लक्षण हैं। ये लक्षणों का पालन सभी के लिए है। पात्रे दानम मति कृष्णे, माता पितृश्च पूजनम, श्रद्धा बलिम गबम ग्रासः षडविधम धर्म लक्षणम। पात्र को दान देना, भगवान श्री कृष्ण में अपनी बुद्धि लगाए रखना, पात्रे दानम मति कृष्ण, माता पितृश्च पूजनम, माता पिता की पूजा करना, सेवा करना, श्रद्धा पूर्वक भगवान की आराधना करना, गाय को गोग्रास निकाल करके एक रोटी देना। अब देखिए, एक रोटी से गाय का पेट नहीं भरता है, गो हमारी माता है।
एक रोटी से गाय का पेट नहीं भरता, लेकिन एक रोटी देने से आपको स्वर्ग की प्राप्ति होती है, क्योंकि वो धर्म है, विहित धर्म है, शास्त्रोक्त धर्म है। धर्म वही है जो शास्त्र विहित है। मनमाना धर्म धर्म नहीं है, वो धर्माभास है। दिखाने के लिए धर्म करना वो धर्माभास है। अखबार में छपाने के लिए धर्म करना वो धर्म का आभास है। टीवी चैनल में हमारा नाम आ जाए इसके लिए धर्म करना वो धर्म का आभास है। आप करोगे, अच्छा करोगे, अपने आप लोग जानेंगे, अपने आप करने करने कान कान से ही मालूम पड़ जाएगा कि आप सत्कर्म कर रहे हैं। दूसरा आपकी प्रशंसा करे, कोई बुराई नहीं है, आपको स्वयं ही अपनी प्रशंसा नहीं करना है। अपनी बड़ी बड़ी फोटो लगाना आपकी स्वयं की प्रशंसा है ही, आप खुद अपनी प्रशंसा कर रहे हैं, दूसरा कोई लगाए, दूसरा कोई लगाए, आपके सदाचार को देख करके, सद्गुणों से प्रभावित होकर के, आपकी आचार विचार रहन सहन रहनी देख करके कोई आपका भक्त बन जाए और वो यह प्रचार करे तो आपको दोष नहीं लगेगा। लेकिन आप अपना धन व्यय करके, अपनी बुद्धि, अपने शरीर, अपने आदेश से अपना प्रचार करते हैं तो पुण्य का फल तो आपने यहीं पा लिया, ऊपर तो खाली हाथ जाना है। फिर प्रसिद्धि भी पुण्य का फल है, प्रसिद्धि भी एक फल है। अगर हमने सत्कर्म सत्कर्म करने की प्रसिद्धि यहीं कर ली तो उसका फल तो यहीं पा लिया, क्योंकि लोगों ने हमारी प्रशंसा की, प्रशंसा प्रसिद्धि है, वो हमारे कर्म का फल हमने यहीं भोग लिया, ऊपर तो बैलेंस नील। <clears throat> इसलिए अच्छा करने वाले की अपने आप चर्चा होती है, अपने ला अपने आप लोग जान लेते हैं उसको। पात्रे दानम मति कृष्णे माता पितरोश्च पूजनम सिद्धा बलिर्गभम ग्रासः षड्विधम धर्म लक्षणम, ये पद्म पुराण है। इत्याचार दम हिंसा दान स्वाध्याय कर्मणाम याज्ञवल्क्य संहिता। हमेशा आचार आचार विचार से रहना। आचार प्रथमो धर्म, प्रथम धर्म। आचारहीन न पुनन्ति वेदाः। आचार विचार से जो हीन है उसको वेद भी पवित्र नहीं करते। हिंसा नहीं करना किसी प्राणी की, ये धर्म का लक्षण है।
श्रुति स्मृति सदाचार स्वस्य चा प्रियमात्मनः एतच्चतुर्विधं प्राहु साक्षात धर्मस्य लक्षणम। श्रुति स्मृति सदाचार और आत्मा की प्रियता, ये चार धर्म के लक्षण। भागवत जी ने धर्म के तीस लक्षण किए हैं। तमाम ऋषियों ने धर्म के संबंध में खूब कलम चलाई है, खूब आदेश दिया है, खूब लिखा है, उपदेश दिया है। किसी एक को ही हम अपना आश्रय बना लें तो हम अपना जीवन शुद्ध कर सकते हैं। धर्मो विश्वस्य जगत प्रतिष्ठा। धर्म का पालन करने से जगत में प्रतिष्ठा की वृद्धि होती है। धर्मेण पापम अपनदति। धर्म का पालन करने से पाप नष्ट हो जाया करते हैं। धर्मे सर्वम प्रतिष्ठितम। धर्म का पालन करने वाली की प्रतिष्ठा में वृद्धि होती है। इसलिए इसलिए लोके धर्मिष्ठम प्रजा उपसर्पंती। धर्मात्मा पुरुष के पास प्रजा जाया करती है। गाँव में विवाद हो गया, कहाँ जाएँगे? धर्मात्मा के पास चलें। क्यों? वो सही निर्णय देगा, पक्षपात नहीं करेगा, न पक्ष न विपक्ष, बिल्कुल निष्पक्ष। ऐसा जो निष्पक्ष होता है उसे ही तो संत कहते हैं। गाँव में ऐसे लोग होते थे, विवाद की स्थिति में पूरा गाँव एकत्रित होकर के वहाँ जाया करता था, वो फैसला सुनाते थे, फैसला धर्म के अनुसार होता था, दोनों पक्ष संतुष्ट हो जाया करते थे। ये धर्म का फल है, इसलिए धर्म का पालन करना चाहिए। धर्म का पालन क्यों करना चाहिए? इस प्रश्न का, इस प्रश्न का उत्तर देते हैं स्मृतिकार, ना मूत्र ही सहायार्थम पिता माता च तिष्ठति, न पुत्रदारा न ज्ञातिर धर्मस्तिष्ठति केवलम। लोक में और परलोक में कोई सहायता करने वाला नहीं है। अगर यहाँ किसी ने सहायता कर भी दी तो परलोक में तो कोई सहायता करने वाला नहीं। कौन सहायता करेगा वहाँ? वहाँ आपके माता पिता आपके साथ नहीं जाएँगे, वहाँ आपके भाई बंधु साथ में नहीं जाएँगे, वहाँ आपके, आपको कंधे पर रखकर ले जाने वाले साथ में नहीं जाएँगे। शमशान में जितने लोग इकट्ठे हुए हैं उनमें से कोई आपके साथ नहीं जाएगा। जिन बेटों को आपने पाल पोस करके बड़ा किया वही आपकी देह में आग लगाएँगे। जब आप जल्दी नहीं जलेंगे तीन चार घंटे तक तो जलती हुई लकड़ी आपकी चर्बी में जल्दी जल्दी लगाएँगे। बहुत मोटा शरीर है, जल्दी जल जाए तो जाएँ, नाश्ता करें, कलेवा करें। <laughs> कौन जाएगा साथ में? जिस देह से धन कमाया वो देह यहीं जल गई, जो धन कमाया वो बैंक में और धरती में गड़ा रह गया, जिन हाथों से कमाया वो हाथ यहीं रह गए, जिनके लिए कमाया वो भी यहीं रह गए। अच्छा, बहुत लोग ये सोचते हैं कि हम अपने बेटों के लिए, बेटा बेटी के लिए कमा के रख के जाएं। अच्छी भावना है, लेकिन एक विचार और करना चाहिए कि जैसे आपको हाथ पैर भगवान ने दिए हैं और बुद्धि दी है, इसी तरह से आपके बेटा बेटी को भी हाथ पैर और बुद्धि दी है, वो भी कमाएंगे। आप दे जाओ, इसके लिए हम मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा विचार करें, चिंतन करें हम कि यदि हमने हमारे पिताजी से अधिक कमाया है तो हमारा बेटा हमसे अधिक कमाएगा, ऐसा आशीर्वाद उसे देना चाहिए। तो ना मुत्र ही सहायार्थम पिता माता च तिष्ठति, न पुत्र, पुत्र माने बेटा, न दारा, दारा माने पत्नी, न पुत्र दारा, न ज्ञातिर, न जाति वाले, जिनकी समाज की धर्मशाला बनाने के लिए आपने ग्यारह लाख दिया था, वो भी साथ में नहीं जाएंगे। हाँ, ग्यारह लाख दिया और उसका प्रचार नहीं किया तो ग्यारह लाख देने का जो फल है वो आपके साथ जाएगा, वो साथ में जाएगा, वो आपकी सहायता करेगा। आपने नर्मदा जी की सेवा यहाँ की तो सेवा का फल साथ में जाएगा। आपने यज्ञ में योगदान दिया, उसका फल साथ में जाएगा। आपने वृक्ष लगाए तो वहाँ छाया मिलेगी। आपने धर्मशाला बनाई तो वहाँ मकान मिलेगा। आपने कुआं बावली बनाई तो वहाँ पानी मिलेगा। आपने गोदान किया तो वैतरणी के सामने गाय खड़ी हुई मिलेगी। आपने भूखे को भोजन कराया तो वहाँ भोजन मिलेगा। आपने भोजन छीन के खाया तो अपने ही शरीर के मांस का भोजन वहाँ करना पड़ेगा। इसलिए इसलिए हमारे साथ जाने वाली जो वस्तु है, धर्मस्तिष्ठति केवलम, धर्म का फल ही साथ में जाता है। असारे खलु संसारे यम यमाश्रित्यो अनेक विधानि पापानि आचरति जीवा। सारे पुण्य पाप सब जो कुछ भी किया उसने सब यही छूट जाने वाला है। केवल धर्म और धर्म का जो फल पुण्य, उसका जो अपूर्व, उसका जो भाग, वो हमारे साथ में जाएगा और वही हमको, वही वही धर्मराज के सामने उपस्थित होकर के हमारी गवाही देगा कि हमने यह यह किया। तो हमने मनुष्य होने वाले काम अगर किए तो हम फिर से मनुष्य में बनेंगे।
अगर मनुष्य होने वाले काम हमने नहीं किए तो हमें पुनः मनुष्य की देह प्राप्त नहीं होगी। वास्तव में तो ये शरीर मोक्ष के लिए प्राप्त हुआ है। नहीं मोक्ष मिले तो कम से कम इतना तो कर लें कि फिर से मनुष्य का शरीर प्राप्त हो जाए। बहुत मुश्किल होगा। अपने अधिकार का प्रयोग यदि हम नहीं करते हैं तो वो है अधिकार दूसरी बार हमें प्राप्त नहीं होता है। ये बात हमने कल भी बताई थी। इसलिए ना धर्मश्चरितो लोके सद्य फलति गौरवी सनई रावर्तुमानस्तु कर्तुमीला मूलानि कृंतति। अधर्म करने वाले जो बढ़ते हुए दिखाई पड़ते हैं, बाद में एक बार जड़ से उखड़ते हैं। जड़ से बिल्कुल मालूम नहीं पड़ता। जैसे जैसे पुराने झाड़ बाबा झोड़ा साइक्लोन के प्रभाव से गिर जाया करते हैं, इसी तरह से अधर्मी लोगों का पतन होता है। ये बात बिल्कुल सत्य है। इसलिए धर्म करना चाहिए, थोड़ा करें चाहे ज़्यादा करें। स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात। चार रोटी खिला देने का धर्म यज्ञ से भी बढ़कर है। लेकिन उस समय फोटो नहीं खिंचवाना है फिर। हाँ, फोटो खिंचवा के फिर वायरल कर दी फेसबुक में, तो लोगों ने प्रशंसा की, बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया, उसका फल तो यहीं मिल गया तुमको, ऊपर तो फिर खाली गए। इसलिए एक फायदा उससे जरूर होता है, एक लाभ जरूर होता है फोटो से कि दूसरों को प्रेरणा मिल जाती है। ये लाभ है, इतना पक्ष है बस, बाकी तो वो दोष है। हम लोग तो दोष ही मानते, शास्त्र के अनुसार दोष है, क्योंकि प्रसिद्धि फल है। तो प्रसिद्धि रूपी फल जब हमें प्राप्त हो जाएगा तो ऊपर हम खाली हाथ ही जाएंगे। इसलिए धर्म का पालन करना चाहिए। तो और हम लोग हिंदू हैं, सनातन धर्मी हैं, यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं, जो कथा सुन रहे हैं, जो नहीं बैठे हैं और वो भी सुनते हैं कथाएं, तो सनातन धर्मी हिंदू हैं, तो हिंदू होने का धर्म है हमारा, तो वो भी हमें पता होना चाहिए। हिंदू होने का धर्म क्या है? हिंदू होने का पहला धर्म है गाय की पूजा। गौ माता की पूजा पहला धर्म है हिंदू का। गोशु भक्तिर भवेद्यस्य, गाय में उसकी भक्ति होनी चाहिए। पहली कसौटी, पहली प्रतिज्ञा, प्रथम। अब लोगों ने बड़े बड़े महल बना लिए, लेकिन दूध पिएंगे पैकेट का, गाय नहीं रखेंगे। घर में छह गाड़ी है, लेकिन एक गाय को रखने के लिए जगह नहीं है। ऐसी बुद्धि में विकार पैदा हुआ है, सेवा करना नहीं चाहते, धर्म करना नहीं चाहते, धर्म का फल चाहते हैं, पाप करना चाहते हैं, पाप का फल नहीं चाहते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? धर्मस्य फलमिच्छन्ति धर्मं नेच्छन्ति मानवाः, फलम पापस्य नेच्छन्ति पापम कुर्वन्ति यत्नताः।
चोरी से पाप करेंगे, कोई नहीं देख रहा है। अरे भैया, तुम देख रहे हो कि नहीं देख रहे हो? तो तुम कौन हो? तुम तो ईश्वर हो। तुमने अपने आप को मनुष्य मान लिया है, सो तुम पाप कर रहे हो। लेकिन तुम्हारे अंदर जो ईश्वर बैठा है वो तो देख रहा है। क्या तुम्हारी आंख देख रही है? आपकी आंख देख रही है क्या कि आप चोरी कर रहे हो कि यज्ञ कर रहे हो? अगर आपकी आंख देखने वाली होती तो अंधकार में रात्रि के बारह बजे आपको दिखाई पड़ना चाहिए था। अमावस्या की रात्रि में करंट ना होने पर कहाँ दिखाई पड़ता है? तो आपकी आंख में कहाँ देखने की शक्ति है? कौन बताएगा? कोई सिद्ध करे हमें कि आंख देखती है? आंख में देखने की शक्ति होती तो ये करंट न रहने पर अमावस्या की रात्रि में बारह बजे अंधकार में आपको दिखना चाहिए। नहीं दिखता, आपको प्रकाश चाहिए, नेत्र को प्रकाश चाहिए, बिना प्रकाश के देख नहीं सकता है कोई। कोई भी प्रकाश हो, चाहे भले ही वो मोमबत्ती का हो, जुगनू का हो, लेकिन प्रकाश तो चाहिए। वो सूर्य भगवान स्वयं प्रकाश हैं, उन्हें इस लाइट की आवश्यकता नहीं है, हमको आपको उसकी आवश्यकता है। इन आंखों को प्रकाश की आवश्यकता है। जब तक प्रकाश नहीं होगा, प्रकाश के संयोग से आंखों में दृश्य पदार्थों के दर्शन की शक्ति आया करती है। रूपम दृश्यम लोचनम दृक् तदृश्यम दृक्तु मानसम दृश्याधिवृत्तया साक्षी दृगेवो न तो दृश्यते। रूप दृश्य है, आंख दृष्टा है, आंख दृश्य है, मन दृष्टा है, मन दृश्य है, बुद्धि दृष्टा है, बुद्धि दृश्य है, चिदाभास आत्मा दृष्टा है। आत्मा ही परमात्मा है, इसलिए वही सबका साक्षी है, वही सबका प्रकाशक है। सब कर परम प्रकाशक जोई, राम अनादि अवधपति सोई। वो सबका साक्षी परम प्रकाशक है, नेत्र प्रकाशक है, नेत्रों को भी प्रकाश देने वाला परम प्रकाशक सूर्य भगवान है। इसलिए चोरी करते हुए कोई नहीं देख रहा है ऐसा समझ करके चोरी मत करना। देखने वाला है, सूर्य का प्रकाश देख रहा है जो आपके नेत्रों को देखने की शक्ति दे रहा है। कर्णेंद्रिय में बैठ करके शब्द श्रवण की शक्ति जो दे रहा है, हमारी प्रत्येक इंद्रियों का जो संचालक है वही परमात्मा है, सबका प्रकाशक है वो। तो हीनम दूषयति इति हिंदू, ये हिंदू शब्द की परिभाषा है है ना? तो गाय, अब देखिए, आपने ऐसा कोई विश्व में मंदिर नहीं देखा होगा जहाँ जिसमें विश्व के सारे देवी देवता हो रहते हों। कहीं नहीं मिलेगा अलग अलग मिलेंगे अलग अलग मिलेंगे, कई मंदिर मिलेंगे जहाँ देवी देवताओं की स्थापना है, लेकिन एक मंदिर ऐसा कहीं नहीं मिलेगा जहाँ सारे देवता स्थापित किए गए हों। अगर एक मंदिर ऐसा कोई है तो वो चलता फिरता गौ माता है, गावो विश्वस्य मातरा। सारे देवी देवता जिसमें निवास करते हैं वो गौ माता। तृणम चरंती अमृतम चरंती। अगर उसकी व्यवहारिक सत्ता को भी स्वीकार करते हो तो घास फूस खाती है वो। जो वस्तु आपके काम की नहीं है, भूसा, चारा, कटी हुई बची हुई सब्जी के छिलके, वो खाती है। अमृत जैसा दूध देती है आपके बच्चों को। उनकी रक्षा में हमें आलस्य नहीं करना चाहिए, हमें प्रमाद नहीं करना चाहिए। शास्त्रों का वचन है, गौ माता में सर्व देवता निवास करते हैं, सारे देवता निवास करते हैं गौ माता। एक गांव के बाहर एक शमशान था, तो उस शमशान में एक महिला मांस पका रही थी। तो किसी पशु के मस्तक की खोपड़ी का बर्तन बना करके और किसी जानवर का मांस पका रही थी और उस मांस को उसने कुत्ते के चमड़े से ढांक रखा था। वहां से एक महानुभाव निकले तो उसने कहा, उन्होंने कहा कि एक तो तू खुद मांस भक्षण करने वाली है, अपवित्र है, और शमशान अपवित्र है, और मांस भी अपवित्र है, और ये जो खोपड़ी है किसी की ये भी अपवित्र है, और कुत्ते के चमड़े से तूने मांस को ढांक रखा है, तो तूने मांस को ढांक करके क्यों रखा है? अपवित्र मांस को ढांक करके क्यों रखा है? नृकपाले तु चांडाली तो उसने बहुत अच्छा उत्तर दिया। उसने कहा कि महानुभाव, यहाँ जो किसान, यहाँ जो, जो ये जो शमशान है, इस शमशान से किसानों के खेत लगे हुए हैं, तो मैंने इस मांस को इसलिए ढांक करके रखा है कि कोई ऐसा किसान यहाँ से निकल गया और जिसने गोचर भूमि में कब्जा किया होगा और उसकी नज़र मेरे मांस पर पड़ जाएगी तो मेरा मांस अपवित्र हो जाएगा। राजाओं ने कितनी गोचर भूमि छोड़ी थी, गोठान कहते हैं, जहाँ गायें खड़ी होकर के गांव के बाहर थी ना, जहाँ पहले लोगों की बारातें लगती थी। कहाँ फार्म हाउस थे, कहाँ बारात घर थे पहले, कहाँ पार्टी प्लाट थे, वहीं शादियाँ होती थी। हाँ, हम आठवीं पढ़ते थे उस समय हमने देखा गांव की बारात कहाँ, आम के झाड़ के नीचे बारात लगती थी, वहीं गायें खड़ी होती थी, पूरे गांव की गायें वहाँ खड़ी होती थी। <clears throat> वहाँ तमाम झोपड़ी बन गई अब। गोचर भूमि को, गोचर भूमि के ऊपर बड़े बड़े मकान, दुकान, कारखाने बन गए। गाय कहाँ खड़ी हो? कितना जा, कैसा जवाब दिया उसने कि ऐसा किसान जिसने गोचर भूमि पर कब्जा किया हो, उसकी नज़र अगर मेरे भोजन पर पड़ जाएगी तो मेरा भोजन अपवित्र हो जाएगा। इसलिए गोषु भक्तिर्भवेद्यस्य पुनर्जन्मनि दृढ़ाशयः। वर्णाश्रम धर्मा धर्मानुयायियों को, हिंदुओं को आर्य नाम से जाना जाता था। इस कारण से भारतवर्ष को आर्यावर्त कहते हैं, है ना। ये भारत की पहचान थी। गौ माता की भक्ति भारत की पहचान। आ समुद्रात वही पूर्वात, दा समुद्रमात पश्चिमात। कहाँ से कहाँ तक भारत देश था हमारा, आज कहाँ तक है हमारी सत्ता। आर्यावर्तन्ते आवर्तन्ते यत्र सः आर्यावर्ता। इसलिए हिंदू धर्म देहात्मवादी नहीं है, अध्यात्मवादी है। यही इसकी विशेषता है। हमारी संस्कृति का इसलिए स्वागत होता है, हमारे संस्कारों का इसलिए सम्मान होता है। विश्व के लोग भारत में आकर सम्मान की दृष्टि से हमारे देश को देखते हैं, देशवासियों को देखते हैं, वहाँ की संस्कारों की धर्म व्यवस्था को देखते हैं।
भारत देश में जब तक हिंदुत्व दर्शन रहेगा, जब तक सनातन धर्म रहेगा, सनातन धर्म का प्रभाव रहेगा, तभी तक देश की अखंडता, सार्वभौमिकता और बहुलतावाद जैसे मूल्यों की रक्षा होती रहेगी। हिंदू शब्द से उन्हीं लोगों को विरक्ति है जिन लोगों ने हिंदू दर्शन को ठीक से नहीं पढ़ा है। हमारे दर्शन को ठीक से जिन्होंने नहीं पढ़ा है वही आक्षेप किया करते हैं। इसलिए उनके आक्षेपों का उत्तर देने के लिए हमारे धर्म का धर्म ज्ञान हमें होना चाहिए। ये बात धर्म की है। यो वर्णाश्रम निष्ठावान वेद शास्त्रोक्त वर्णेशु वेद शास्त्रे शास्त्रोक्त धर्मेशु, वेद और शास्त्रों को मानने वाला ही हिंदू है, हिंदू धर्म का पालन करने वाला ही हिंदू है। आइए, ओम ओम, बैठो विराज जी, बैठो विराज। हिंसया दूयते चित्तम एन हिंदुतीरिता। हिंसा करने वालों को जो दंड प्रदान करता है, उनका जो तिरस्कार करता है, ये सब हिंदू धर्म और धर्म के लक्षण हैं। हमें धर्म का पालन करना है। धार्मिकता आएगी कहाँ से? आप धनी कैसे होंगे? धनी होने के लिए धन चाहिए। धार्मिकता कैसे आएगी आप में जब आप धर्म का पालन करेंगे? शौनकादि ऋषियों ने सूत जी महाराज से पूछा, परमात्मा श्री कृष्ण के गोलोक गमन कर लेने के बाद धर्म कम शरणम गतः, धर्म किसकी शरण में गया बताइए। ब्रूहि योगेश्वरे कृष्णे ब्रह्मण्ये धर्म वर्मणि स्वकाष्ठा मधुनोपेते धर्म कम शरणम गतः। धर्म किसकी शरण में जाता है? श्री कृष्ण तो चले गए अपने स्वधाम, धर्म कहाँ गया? अब देखिए यहाँ विचार क्या है, चिंतन क्या है। यहाँ हम सब धर्म की शरण में जाते हैं कि धर्म किसी की शरण, किसकी शरण में जाता है? धर्म किसी की शरण में जाता है। धर्म कहाँ निवास करता है? धर्म धर्मी में होता है, हिंदू में हिंदुत्व होता है, जल में जलत्व होता है, मनुष्य में मनुष्यत्व होता है। तो धर्म कहाँ होगा? धर्मात्मा में धर्म होगा। इसलिए धर्मो विश्वस्य जगत प्रतिष्ठा, लोके धर्मिष्ठम प्रजा उपसर्पन्ति, धर्मेण पापम अपनुदति, धर्मे सर्वम प्रतिष्ठितम।
ये धर्मशास्त्र हैं हमारे, जो धर्म के संबंध में, हिंदू होने के संबंध में, सनातनी होने के संबंध में हमारी निष्ठा को मजबूत करते हैं। हमारी निष्ठा हिलने डुलने वाली नहीं होनी चाहिए। आप खूंटे को गड़ाएंगे मिट्टी के अंदर गड्ढा करके और बार बार देखेंगे कि, कि ठीक से हिलता है कि नहीं हिलता, तो वो हिलता ही रहेगा। तो संशय आत्मा विनश्यति। इसलिए शास्त्र के आदेश में कोई संशय करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, जिज्ञासा हो तो कर सकते हैं, जिज्ञासा समाधान के लिए, वह भी गुरु की परीक्षा लेने के लिए जाकर नहीं पूछना चाहिए। जिज्ञासा शांत करने के लिए ही निष्कपट भाव से निश्चल होकर के प्रश्न करना चाहिए। को नाम बंध, कथमे से आगतः, कथम प्रतिष्ठास्य, कथम विमोक्षा, कोशावनात्मा परमा को आत्मा तयोर्विवेका। बताइए गुरुदेव, बंधन क्या है, मोक्ष क्या है, आत्मा क्या है, अनात्मा क्या है, धर्म क्या है, अधर्म क्या है, पुण्य क्या है, पाप क्या है, इसका विवेक करके बताइए, विवेचन करके बताइए। यहाँ विवेचन क्या करना है? धर्माधर्म का विवेचन। धर्माधर्म का विवेचन कैसे होगा? विवेक से होगा। विवेक किसे कहते हैं? आत्मानात्म विवेक, नीर क्षीर विवेक, तिल तंदुल विवेक, धर्माधर्म का विवेक, है ना। विचर पृथक भावे, दो वस्तु मिल गई है, दोनों को अलग अलग करना है। थोड़ा सा कठिन है लेकिन किया जा सकता है, करना चाहिए, मनुष्य ही कर सकता है, तभी वह जिज्ञासा करता है। कृपया श्रूयताम स्वामिन प्रश्नोयम क्रियते मया, मेरे प्रश्न को सुनकर के उत्तर दीजिए गुरुदेव। तब गुरु कहता है, धन्योसि कृत कृत्योसि, तू धन्य है, कुलम पवित्रम जननी कृतार्था, धन्य हो तुम। तुम्हारे मन में उस परमात्मा को, ब्रह्म को, ब्रह्म साक्षात्कार करने की जिज्ञासा प्राप्त हो रही। मन में जिज्ञासा हो जाना ही तुम्हारा उद्धार है। उत्तर प्राप्त होने के बाद तो क्या है, आप अपने आप में ही नहीं रहेंगे।
आप उसे प्राप्त कर लेंगे जिसके लिए बद्रीनाथ में बैठ कर के हजारों वर्ष ऋषि मुनि तपस्या किया करते हैं, उसे आप बैठ कर के यहीं प्राप्त कर सकते हैं। आपका चिंतन स्वस्थ होना चाहिए, आपके चिंतन में शास्त्रीयता होना चाहिए। आप क्या कर रहे हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप जो कर रहे हैं वो शास्त्रोक्त है कि नहीं ये महत्वपूर्ण है। विहित है कि नहीं, वेद विहित है कि नहीं, ये महत्वपूर्ण है। मनमाना करने से कुछ नहीं मिल सकता। हमारी संस्कृति कामचार, कामवाद, कामभक्ष का निषेध करती है। स्वधर्मश्च परित्यागः परधर्मश्च च क्रिया अयाज्याजनंचैव तथा भक्षस्य भक्षणम, सबका निषेध किया गया है। यही सदाचार है, यही सदाचार हमारे देश को विश्व गुरु बनाने की क्षमता रखता है। यही सदाचार है, ये शिष्टाचार है। शिष्ट पुरुषों का आचार ही सदाचार है और इस सदा, यह सदाचार श्रुति स्मृति मूलक होना चाहिए। यहाँ भी मनमाना का मनमानापन नहीं चलेगा। कुछ भी नहीं करना है, जो करना है वो करने योग्य है कि नहीं है ये जान करके करना है। और ऐसा व्यवहार दशा में मनुष्य करते हैं। केवल पूजा पाठ, धर्मशास्त्र, भागवत कथा, मंदिरों का निर्माण, इन्हीं में मनमाना करते हैं। प्रायः सभी नहीं कह रहे हैं, सभी को नहीं कह रहा हूँ, प्रायः लोग ऐसा करते हैं। मेरी इच्छा ऐसी है। अरे भैया, आपकी इच्छा नहीं चलेगी यहाँ। ये मंदिर है, ये शास्त्र है, ये देवी देवता की आराधना है। यहाँ साधना करना है तो साधक को जिसकी साधना करना है, जिसको साध्य बनाया है, जिसकी उपासना करना है, जिसको उपास्य बनाया है, उस उपासक को विधि का पालन करना होगा। फल नहीं मिलेगा। आपकी प्रसन्नता ढोल बजाने से हो जाती है, कोई फल नहीं मिलेगा। चूहे ने धरती में बिल खोदा, कोई ना पुण्य होगा ना पाप होगा, ना धर्म होगा ना अधर्म होगा। बिल्ली ने चूहे को खा लिया, ना धर्म होगा ना अधर्म होगा। यदि आपने चूहे को खा लिया, अधर्म होगा। मनुष्य ने चूहे को खाया, अधर्म होगा। मनुष्य ने मछली को खाया, मेंढक को खाया, पक्षी का भोजन बनाया, अधर्म होगा। लेकिन शेर ने मृग को खाया, शेर को ना धर्म होगा ना अधर्म होगा।
धर्माधर्म का उपदेश मानव मात्र के लिए। इसलिए मनुष्य का कर्तव्य है कि जो अधिकार परमात्मा ने हमारे पिता ने दिया है, जैसे पिता पुत्र को जो अधिकार देता है, पुत्र उसका पालन करता है, संतान उसका पालन करती है, इसी तरह से एक परम पिता है, उस परम पिता परम पिता ने जो मानवीय सृष्टि है उसके लिए निश्चित किया हुआ है, विधान निश्चित किया हुआ है, विधि निश्चित की हुई है। और विधि कहाँ होती है? अप्राप्त में ही विधि होती है। विधि अत्यंत अप्राप्त, अत्यंत में अप्राप्त में ही विधि होगी, प्राप्त में तो होगी नहीं। हम तो प्राप्त हैं, हमें प्राप्त करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, हमें जो प्राप्त करना है उसके लिए विधि है। हम जो अज्ञानी हो गए हैं, हम जो मूर्ख हो गए हैं, हम में अल्पज्ञता आ गई है, अल्प छत के ऊपर जाना है, सीढ़ी का निर्माण किया गया है, स्वर्ग जाना है, सीढ़ी नहीं है। धर्म की सीढ़ी का आश्रय लेकर के ही स्वर्ग की प्राप्ति हो सकती है। मोक्ष की प्राप्ति करना है, ब्रह्मज्ञान प्राप्त करना होगा। कैसे होगा? ब्रह्मज्ञानी के पास जाइए। रोगी को दवा कहाँ मिलेगी? वैद्य के पास मिलेगी, डॉक्टर के पास मिलेगी। तो तद विद्य प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनः। भगवान अर्जुन को उपदेश देते हुए कह रहे, मुंडक श्रुति भी उपदेश दे रही है, परीक्ष लोकान कर्मचतान ब्राह्मणों। गुरुदेव मैंने परीक्षा कर ली लोकालोक की, कहीं सुख नहीं मिला, कहीं आनंद नहीं मिला, आपके शरण में आया हूं। मुंडक श्रुति है। तद विज्ञानार्थम सह गुरुमेवा विगच्छेत समित पाणी ही श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम। श्रोत्रिय ब्रह्म, यह हम आपको कल बताएंगे। श्री राम जय राम जय जय राम। द्वारकाधीश भगवान की, देवाधिदेव महादेव की, सदगुरुदेव भगवान की, हर हर महा।